अब हमारा salary का finally, last topic हम start करने जा रहे हैं, provident fund जी, अब एक बाद सीधो के बैट जो बिलकुल ही आरा, इदर देखो ध्यान से, provident fund के topic में मैं आ रहा हूँ जी, अब ये topic ऐसा है, कि इसमें से exam में question तो बनता ही बनता है, बड़ प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर भी important है ठीक है एक्जाम में practical question नहीं बनेगा question बनेगा provision based ठीक है बड़ प्रोवीजन इसके बहुत सारे हैं इसलिए बच्चा होता है confused इसलिए होती है गल्ती तो मैंने पूरी कोशिश की है कि आपके इस complete diagram से आपको PF का सारा concept समझ में आ जाएगा और जो भी confusion जो होती हैं बच्चों को इसमें पूरी complete हो जाएगा बट इसमें छोटी-छोटी बाते हैं जो ध्यान में देनी है अगर थोड़ा सा भी दिमाग क्लास से बहार हो गया यह समझ पर PF का concept उड़ गया और अगर PF एक बार यहां से उड़ गया तो पूरी जिंदगी लगे रहे हैं पीएफ कभी समझ में नहीं आएगा उसका reason प्रफेशनल में chapter salary का है नि पीएफ की कही नहीं बाते होती हैं तो पीएफ का treatment हमें क्या करना है वो हम समझने जा रहे हैं इसको मैं last में क्यों करा रहा हूँ अब बिल्कुल mind free है अब हमारे कोई concept ने सिर्फ हमें पीएफ ही समझने अब सुना ध्यान से मैं कहना क्या रहा हूं सर अब एक पार पीएफ की पहले समझते हैं कि पीएफ होता क्या है अब अगर मैं पीएफ की बात करूँगा तो में भी आपने कभी नाम सुनाओगा प्रोविडेंट फंड अब प्रोविडेंट फंड भी कई तरह की होती है एक तो में भी आपने नाम सुनाओगा सर एक नाम होता है पीपीएफ अ P.P.F. का और किस किसने P.P.F. का नाम कभी सुना ही नहीं है और बाकी बच्चे जी चेर एकपर मैं दुबारा से पूछता हूं एक P.P.F. होता है P.P.F. तो ये नाम किस किसने सुना है सिर्फ सुना है मैं यह नहीं पता है कभी सुना अपने P.P.F. कुछ होता है P.P.F. और कि किस ने कभी यह नाम नहीं सुना ओ काफी सारे बच्चे अब इधर सुना द्यान से मैं कहना क्या चारा हूं स्वर वैसे यह बहुत अचंबे की बात है कि आपको PPF के वारे में नहीं पता क्यूंकि नोर्मली अरकल आप मैट्रों में जाते हो तो भी PPF के बोर्ड लगे होते हैं आप कहीं पर भी चेक करो आज कल मालब इतने न्यूस चैनल में सेविंग की खबरे आती हैं कि आप सेव करो, टेक्स बचाओ, सेव करो, टेक्स बचाओ तो वहाँ पर PPF नॉर्मली चलता है, हाँ वह बहुत अलग है कि जो आप देखते हो, रिल्स उसमें नहीं आता उसमें PPF की बातें नहीं हैं, वो कभी इसलिए हमें पता लगा ही नहीं कभी, अगर हम थोड़ा सा न्यूस में थोड़ा देखेंगे तो PPF में पता होता अब सुना ध्यान से, PPF का मतलब कहा दे को नाम से बता लग रहा है, Public Provident Fund महला Public Provident Fund का मतलब क्या है, कि Government यह बत कहती है, कि कोई भी Public, सिरफ Employee नहीं, कोई भी इवन आप भी PPF में खाता खुलवा सकते हो, और PPF जो है सबसे safe investment होती है, इसका rate of return बहुत अच्छा होता है, interest rate बहुत अच्छा होता है, और कई लोग तो ऐसे होते हैं, जैसे अभी मेरी daughter अभी पैदा हुई, तो हमने starting से PPF open करवा दिया उसका, अब उसका reason है, कि जब व साल के बाद क्या होगा, कितनी income को आएंगे, हमें भी नी पता ना, तो अभी income है तो डेड़ लाग पर साल के डाल तो, अब अगर डेड़ लाग पर साल के डालेंगे, बीस साल तक बाइस चोबीस लाग होंगे, उसका interest डबल है फिर, अब साड़े साथ पर सेंट पर रहनम interest है और वो ही cumulative base पर, तो बहुत आज अगर मैं आप मालों डेड़ लाग रुबे साल के डालता हूँ, आज से 21 साल या 22 साल के बाद यह आपको 40-40 लाग मिलेंगे, अब अभी डेड़ लाग डालते हैं पता नहीं लगेगा, बट अगर वो ही 20 साल के बाद अगर 42 लाग मिले investment है, बहुत इसमें पैसा डूबेगा नहीं, जैसे मालों लो फर एक्जामपल अपने share में लगा दिया, आज देख लो share के क्या हाल हो रहे हैं, बहुतल बुतल हो रही हैं, अब जिसने मालो अडानी, अडानी, अडानी के खरीद रखे थे, वो अडानी दानी देगा, वो मि मलग कहना है, कहां से कहां market जा सकती है, share sale करने का मौका नहीं मिल रहा, market खुलती है, circuit लगी होती है, आप sale कैसे करोगे, अब जो अडानी के share में तीन हजार के अंदर फस गया, आठ नौसर में धक्क्या खा रहा है, वो share कही है, enterprise मेरे रिखाल से, अडानी ग्रीन नौसर बे कई बच्चों की saving होती है, अब किसे saving करके 10,000 पर कमाए, किसो ने का अदानी अदानी चटर चटर उसने 4-4,000 पर के 2 share ले लिए, अब वो 900 बचा धक्के खा रहा है, अब वो 4000 में कब आएगा, 92 साल लगेंगे उसको, ऐसा ने daily आजेगा, क्योंकि market जब गिरती है, तो बहुत जबर्दस तरीके से गिरती है, बढ़ती ऐसे नहीं है, तो बना problem के निकल क्या रही है, कि ये investment, safe investment नहीं है, तब भी आपको भी चेक करना, लोग क्या करते हैं, majorly investment करते हैं, SIP में, SIP खुलवाते है, mutual fund, SIP, अब S SIP भी ऐसा नहीं है, 100% risk free है, उसके अंदर भी risk है, अगर market crash हो रही है, तो SIP भी आपकी down आएगी, बढ़ाँ ये confirm है, कि बहुत, बहुत, मतलब, chances ऐसे कम होंगे, जो आपकी capital से भी कम आपको मिलेगा, फिर भी आप 10-12%, 15%, 20%, even 40-40% तक भी return आती है, SIP के अंदर, बढ़ हर case में नहीं, हाँ 10-15% नोर्मल है, अब लोग सोचते है, FD में 60-70% कमा रहा हूँ, तो SIP में 10-12% ये तो अच्छे है, तो मतलब, कई investment के तरीके हैं, बट PPF जो है, सबसे safe investment है, इसका market से कोई लिन देना नहीं है, तो अब कई लोग जो है, पहली बात तो समझो, PPF, उसका salary से कोई वास्ता नहीं है, आपने PPF खुलवाना है, आप भी खुलवा सकते हो, आप फादर से बूचना, उनका PPF पक्का होगा, अगर salary class person है, नोर्मली salary class को तो पक्का होता है, business class वाले investment में विश्वास नहीं रखते हैं, मैं सही बता रहा हूँ, business class वाले कादा है, पागल ह में क्या चल रहा है, कि जब मैं 60 साल के बाद retire होंगा, तो यह को लमसम पैसा भी तो चाहिए, business class तो पूर जिंदी की पैसा कमा सकता है, बट salary class कहां से कमाएगा, अब 60 साल का हो गया, retirement की age है, अब अगर उसको पैसा लमसम नहीं मिलेगा, मान लो उसके बच्चे या उसके मेरे फादर के बिजनस है, बट अगर वो जोब करते, अगर वो retire होते, उनके हाथ में saving ही ना होती, और मान लो हम नलायक निकल लाते हैं, वो कहां जाते हैं, तो सबसे बड़ी problem salary class को यह होती है, business class की सोच अलग है, salary class की सोच अलग है, salary class जितना कहता है कि अगर मैं को 1.5 ल साल है, वो गुजार लूँगा, बट business class कहता है, हमारा तो business है, अब मैं 1.5 लाख रवे per annum की saving करूँगा, 1.5 लाख रवे साल की, एक साल में मैं 1.5 लाख business में लगाके, मैं तो 5 लाख कमा लूँगा, मैं 1.5 लाख क्यों लूगा हूँ, वहाँ interest 7% है, यहाँ interest भाई साथ 3-400% है, तो business class की सोच लग चल रही है, तो normally PPF हो गया, LIC हो गया, FD हो गया, यह normally कहां सुनने को मिलती है, salary class person, अगर आपके फादर salary class आपका अभी देखना, FD उनकी saving होगी, PPF उनकी saving होगी, LIC उन्होंने करवा रखी होगी, और घर में अगर लड़कियां होगी, तो सु अब लड़की की शादी का time होगा, salary मालो, parents retire होगे, अब पैसा कहां से लाएं, तो फिर जो PPF से पैसा निकलेगा, जो सुकन्या समृती से पैसा निकलेगा, उससे फिर शादिया होती है, normally salary class person की, क्योंकि उनके दिमाग में vision चल रहा long term, कि आज अगर मैं saving करूँगा, तो 20 साल के बाद मुझे पैसा मिलेगा, तो 20 साल के बाद ये event होगा, उसमें पैसा लगाना है मुझे, और उसमें महंगाई कितनी बढ़ शुकी होगी, आज से 10 साल के बाद 10 लाग में शादी नहीं होगी, 20-25 लाग में शादी होगी, क्योंकि cost increase हो रहाएगी, cost company हो रही, cost बढ बास्ता नहीं है, कोई public इसमें आए, पैसा contribute करे, हम उसको deduction दे देंगे, deduction का मतलब क्या है, section 80C, आपको मैंने का, deduction दो तरह नहीं होते है, internal और, तो जिन लोगों की gross total income निकल के आती है, अगर उन्होंने PPF में contribute किया हुआ है, तो यहाँ पर minus कर लेंगे, even मैंने अपना PPF अपनी मरी से नहीं खोला क्योंकि मैं इसमें विश्वास रखता ही नहीं, मैं सही बता रहा हूँ, वो तो मेरे फादर ही लो है, वो इस bank के अंदर है, वो government bank में, उन्होंने अपने bank में मेरा खाता खुलवा लिया, और वही में PPF कर लिया, अचा होता क्या है, अब PPF मेरा हुआ है, मैं पैसे डालता है, मैं को ध्याम नहीं मेरा money नहीं करता है, बहुत साथे सथ परसेंट रिटरन कमाऊंगा, इतनों मैं कहीं और सेविंग करके, बहुत बगवान ने पढ़ा लिखा माइंड दिया, मैं कहीं और investment कर सकता हूँ, बट उनके दिमाग मैंने का अलग हमारे दिमाग अलग चल रहा हुझए, अब वो क्या करते है, आप मत अपने अपने काऊंट से मेरे पीपाइफ में डाल देंगी 1,00000,000,000,000 अब तो रहते हैं, अब मैं को एक अलग देने हैं, आइसस करके लिए मुझसे, बस्से सेविंग कर रहे हैं, अब क्या करनेंगे, उन्होंने एक लाग देने पड़ेंगे, मैं उनको थोड़ा रखूँगा, फिर मैं को एक लाग उनको देने हैं, फिर मैं बोलूँगा, अब मत डालना, हाँ, बेटे, कोई बाद नहीं डालूँगा, फिर फोन आठेगा, बेटे, पचाज़ार PPF में डालती है, मैंने का यार पर यार वाइफ को बोला, मैं का यार, पापा तेरे बेंक में है, इसका बाद ये निया कि वह कुछ भी करते रहेंगे, बाद खाते खुलवा रखे हैं, उसमें एफडी में कभी डाल देंगे, और फिर में को पेमेंट करनी है, तो इस तरह से वह सेविंग करवारे है, उनक अब की डिड़क्शन मिल जाती है, सेक्शन एटी सी के अंदर, बट आपने इस बार का बजट सुना होगा, अगर सुना है तो अच्छी बात है, वैसे सुनना चाहिए, चाहिए वो एक्जाम के लिए अप्लिकेबल नहीं है, क्योंकि बजट सुनने से ही पता लगता है कि हम हमारे काम का चल रहा है, अब इस बजट में सीता रम्मन जी ने क्लियरली बोल दिया, कि अब तुम अपनी इवेस्टमेंट जो करते हो, वो तुम करो, उसका बेरिफिट हम तुमें नहीं देंगे, अभी तक गोर्मन बता है क्या बोलती थी, अभी तक गोर्मन कहती थी, तुम प्रीमियम पे करोगे, उसका हम तुमें डिटक्शन देंगे, फिर गोर्मन को लगए हम क्यों देंगे, लाइव उसकी बचरी है, लाइव उसकी बचरी है, डिटक्शन हम दे रहे है, हैल्थ उसकी सही हो रही है, डिटक्शन हम दे रहे है, FD उसकी हो रही है, सेविं स्किम का मतलब है बुलाती है मगर जाने का नहीं यह था ना बुलाती है मगर जाने का नहीं क्यूंकि उसमें काफी सारे बेनिफिट बिड्रो कर लिए और नई स्किम में जो यह investment आप करते हो उसकी deduction मिलती नहीं है अब गोर्मेंट इस बार नई स्किम को ही पर्मोट किया उसने और आपको मैं दिखा दूँगा आर्मीन बाद आप नोट कर लेना अगले बजट में या मैक्सिमम उससे अगले बजट में ये पुरानी स्किम बेकार ही खतम कर देंगे ये नई स्किम में आ जाएंगे इस फ़र उन्होंने दिखा दी पिच्चर इसमतर उन्होंने क्या बोला एक्च्वल में कहता जब अभी तक लोग रिटर्न फाइल करते थे तो जब रिटर्न फाइल करने जाते थे तो उसमें ना ओल्ड स्किम का ओप्शन आता था माला option माला old scheme by default थी अगर new लेनी है तो बताना पड़ता था अब finance minister ने क्या बोला कि हम new scheme by default कर रहे है माला आपको new ही मिलेगी अगर old लेनी है तो बताना पड़ेगा आपको अब जैसे old scheme में फाइदे क्या है PPF में contribute करो, deduction है, health insurance की deduction है, LIC की deduction है FD direction, माला बहुत सारी direction old scheme के अंदर है, new scheme में zero है बट new scheme में इंदोंने क्या कर दिया, tax rate थोड़े कम कर दिया, attractive मैंने का आप बुलाती है, माला वो बुला रही है कि आओ, क्यों मैं by default हो चुकी हूँ tax rate मैंने कम कर दिया, मैंने rebate तुमारी बढ़ा दी है याद करो, मैंने आपको rebate की limit पांस लाग बताई थी अभी भी old scheme में पांस लाग है, नई के अंदर कर दी साथ लाग अब attractive क्या बन गई, या नई scheme में जाते हैं, क्योंकि वहाँ साथ लाग की income होगी, तो tax rate मेरा बनेगा nil अब जैसे जैसे लोग नई scheme की तरफ आएंगे, वो old बेकारी कर देंगे और old वो हटाई देंगे, उनकी intention ये है, अब इस intention का मतलब क्या है तुम कराओ अपनी LIC, कराओ ना कराओ, PPS में डालो ना डालो, health सही कराओ ना कराओ हमें अफरक नहीं पड़ता, क्योंकि अगर तुम कराओगे, तो भी अब तुम्हें डेक्शन मिलनी नहीं है, नई scheme के अंदर और अगर तुम नहीं कराओगे, तो बात ही खत्म होगी, तो बहुत गोर्मेंट धीरे-धीरे, अब जो लोग आप contribution करते थे, अपनी saving में, उसका benefit government देती थी, अब वो government benefit छीन रही है बस, यह government की intention है, इसलिए अगर आप चेक करोगे, LIC का share भी down चल रहा है, और LIC के share डाउनने के दो reason है, एक तो LIC ने अडानी में contribute किया हुआ है, उसले भी down है, और दूसरा इस budget से भी, क्योंकि अब लोगों को trust खतम हो गया ना, अब लोग LIC पहले धक्ये से करवाते थे, क्यूं, एक तो life और दूसरा direction मिल जाती थी, सर देड़ लाख रवे की direction थी, देड़ लाख रवे का मतलब जो 30% के दायरे में आ रहे है, देड़ लाख का 30-45 जारवे की tax saving होती है, 45 जारवे का tax बरसा था, LIC करवाने से, पीपेफ के अदर लाख का benefit था, 40-40 जारवे की tax saving, health insurance के अंदर 25 जारवे का फाइदा, अगर senior citizen हो, तो 50 जारवे का फाइदा, 15 जारवे की tax saving महा थी, बलब नाना करते भी 3-4 लाख रवे की tax saving हो जाती थी, अगर हम investment करते थे इनके अंदर, अब news scheme के अंदर है यह नहीं, अब अगर news scheme के अंदर नहीं है, तो अब जो लोग LIC जबरदस्ती करवाते थे, वोब क्यों कराएंगे, क्योंकि करवा के फाइदा तो है नहीं ना, अरे से चलो पहले धक्या से क्यों करवा ली, चलियार करवा लेते हैं, अभी मन नहीं है, बट कम सकम डेड़ लाख की deduction मिल जाएगी, अब government जब news scheme के अंदर जाओगे, तो news scheme में deduction तो है यह नहीं, तो जो लोग करवाने की सोच भी रहे थे, वो भी कमोंगे, आप तब ही चेक करो, जितनी LIC वाली company है, life insurance की, उनके share भी डाउन चल रहे है, HDFC का भी डाउन है, ICIC का भी डाउन है, उसका reason क्या है, क्योंकि जब नई scheme promote हुई, तो LIC का कोई माइना रह नहीं गया, जो लोग वैसे करवाते हैं, वो करवा रहे हैं, बर जो लोग करवाते थे, deduction के लिए, उनको कोई फाइदा ही नहीं है, तो यसी कई चीदे है, ठीक है, तो PPF का मतलब क्या है, Public Provident Fund, हर पबलीक इसमें करवा सकती है, reduction मिलेगी, ITC के अंदर, 1.5 लाग तक की मिल जाती है, इसका employees कोई वास्ता नहीं है, इसलिए इसको हम सेलरी में cover नहीं करेंगे, क्योंकि ये सेलरी का party नहीं है, फिर सेलरी में कौन से PF आते हैं, एक PF आपने सुन होगा, एक होते हैं EPF, EPF का मतलब क्या होता है, Employee Provident Fund, Employee Provident Fund का मतलब है कि जब एक Employee Retire होगा, उसको Retirement पर जो PF मिलेगा, उसको EPF बोलते हैं, अब EPF भी तीन के टिगरी के होते हैं, अब Government के दिक बात बता, यार तू उस कंपनी से Retire होगा, तो पैसा मिला PF का, तो ये पैसा कौन सा है, मतलब क्या ये SPF है, क्या ये RPF है, या ये URPF है, अब SPF, RPF, URPF में क्या फर्क है, SPF का मतलब है, Statutory Provident Fund, जितने लोग, जितने एंपलोई, Government Department के एंपलोई हैं, जैसे ही, अगर Telecommunication Department आपको बताओ, Telecommunication BSNL, ये Government का है, अगर आपके फादर उसमें काम करते हैं, आपके फादर को SPF मिलेगा, आपके फादर आपके फादर, Electricity Board में है, Electricity Department, State Government के होती है, आपके फादर बहां काम करते हैं, आपके फादर, जब रिटाइर्मेंट होंगे, आपके फादर को shaped DPF मिलेगा, आपके father for example railway में railway government की है उसमें जब रिटायर होंगे उनको SPF मिलेगा तो जो government department में job कर रहे हैं उनको पैसा मिलेगा retirement पर वो SPF का है फिर जो government department में नहीं है बट जो company government से approve है जो company government से approve है जैसे आपने कभी नाम सुना हो ONGC ONGC company government department नहीं है यह government company है government department government company के अंदर फरक होता है government department में क्या होता है वो सारी shareholding government के पास होती है normally और government company मतलब 51% की holding government के पास है तो government के लिए अगर तुम government company में काम कर रहे हो मैं simple भशा के अंदर बोलू PSU अगर तुम PSU में काम कर रहे हो government approved company है तो उसमें तुमें मिलेगा RPF recognize provident fund और अगर तुम private company में काम कर रहे हो उसमें रो पीएफ मिलेगा वो URPF है यह से मालो अशोक जी कहें कि भेको मेरी retirement पर PF चाहिए जी तो इनको पीएफ मिलेगा वो URPF है क्योंकि हमारी company private है आप अगर किसी चोटी मोटी company में CS बने के बाद काम कर रहे हो private company में काम कर रहे हो तो वहाँ PF भो मिलेगा वो URPF मिलेगा तो simple सी बात निकल कर रहे है पीएफ की तीन category है government department में काम करोगे SPF है government approved company में काम करोगे RPF है और अगर किसी private sector में काम करोगे महाँ पर क्या मिलेगा URPF मतलब fund वो unrecognize है वो unrecognize नहीं है सर इसका मतलब इसमें नुकसान क्या होता है नुकसान यह है अगर कल वो company डूब जाए तो government तुमें पैसे देने के लाइबल नहीं है government पहले ही हाथ खड़े कर रखे हैं भई हमने नहीं काता तुम PF में जमा करो भई तुम्हारी understanding है तुमने कराया अब तुम्हारा employer डूब गया हम क्या करें बट इन दोनों case में अगर employer डूब जाता है तो पैसा employer को मिलता है अब सोच क्यों बोला अगर government company है या government department है अगर मानलों कुछ employer को दिक्कत हो गई कल तो obviously government तो बैठी है ना government करें हम तुम्हें payment करेंगे यहां guarantee हमारी है यहां guarantee हमारी नहीं है बस यह बाध्यान तो ची तो यह PF हमें cover करने एक तो में cover करने स्पीएफ एक हमें cover करने और एक हमें cover करने अब एक PF समझाऊंगा automatically आपको दो PF समझ में आ जाएंगे ज्यूंकि PF का better than जो है वो same है कि SPF की फुल फॉर्म बोला मैंने क्या बोला स्ट्रेशवडरी प्रोविडेंट आर्पिया कि फुल फॉर्म क्या है और यू आर्पियाइफ की अन्रिगोगनाईज प्रोविडेंट फंड अब सुने एक्चल में पी-एफ का कॉंसेप्ट क्या है पहले कॉंसेप्ट समझो कॉ अब सुने ध्यासिन के कहले हैं अब olur मेरे कंपनी का एंपलोई यह अब सुनना pf का क्उनसेप्ट के है अब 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 इशेग यहां पर काम कर रहे है मैं उसका एंपलोईर हूं मेरा एंपलोई है उसकी सेल्री जो है लेक् तो तीन लाख रुपे की सेलरी वो पूरे साल में लेता है, तो एक दिन अभिशेक मेरे पास आया, तो उसने का सर आपको बता मेरे शादी हो चुकी है, तो मैंने का बिल्कुल हो चुकी है, और कोई नई बात, कि नई बात तो कुछ नहीं, बस अब थोड़ा सा न दिमाग में टेंशन ही रहती है, कि खर्चे अब जाता हो गई है, और फिर ओवेसी बाता आगे हमारी फैमिली भी बड़ी होगी, तो अब यह समझ नहीं आ रहा कि आज से 20-25 साल के बाद, जब मैं रिटायर होंगा, या माल लो आपकी कंप्रिशन मेरी जो कंप्लीट हो जाएगी, तो उस टाइम पैसा कहां से आएगा, भई अभी तो 25,000 परमन्त है, सारा खर्चा हो जाता है, 25,000 आप में को देते हो, सारा खर्चा हो जाता है, तो दिक्कत वाली बात है, यह 25,000 आया, 25,000 खर्च हो गया, आगे सेलरी बड़ेगी, वो भी खर्च हो गई, सेलरी बड़ेगी, तो कोस्ट भी तो बढ़ रही है, यह थोड़ा कि अब सोच के बोलना, अब इंसान कह रहे है, 6,000,000 का पैकेश लग जाए, भई तुम CS बनोगे 3 साल के बाद, 2 साल के बाद, तो उस टेम तो तुमारी एक्सपेक्टेशन ने चाहिए, यह 10,000,000 के सेलरी, क्योगी 3 साल के ब अरामदायक जिन्दगी चाहते हो, कम से कम महीने की सेलरी आपकी एकलाख होनी चाहिए, यह तो अरामदायक जिन्दगी नहीं है, सिंबल सी बात है, क्योगी खर्चे बहुत हैं, सर, आपके रहने की खर्चे हैं, घर की खर्चे हैं, और भी कई खर्चे होते हैं, उसमें पै तुझे पर मंत ना 20,000 दूंगा मैं तुझे पर मंत 20,000 दूंगा 5000 तु कोंट्रीबूट कर हमें खाता खोल लेते हैं PF का तु 5000 पे PF में डाल दे और मैं भी 5000 पे PF में डालूँगा और यह 10,000 ते रही हैं बट मैं तब डालूँगा अगर तु 5 जालेगा PF में ऐसा ही होता है PF में कुछ कोंट्रीबूट करते हैं एंपलोई कुछ कोंट्रीबूट करते हैं और नॉर्मली जितना एंपलोई कोंट्रीबूट करते है उतना ही एंपलोई कोंट्रीबूट भी करते है तो अभी शेख ने बोले इसका फाइदा क्या होगा और एक्चुल में अभीशेग ने किया अपनी शादी से पहले ये, आपको रियल किस बता रहा हूँ, उसकी सेलरी जो थी, उसने सेलरी पांच-पार जार पे कम लेना स्टार्ट की, उसका रीजन है, आपको भी चेक करना सर, आपके हाथ में पांसो रुपे हैं, पांसो खर्च तो लक्ष्मिनगर में ख़तम होई ना तो जब मेरी जहां पर गारी खड़ी होती है में में चाहिता है, उसको मैं डेली देखता हूँ, और एक्चुल में उसके गोलगपे बूत करारे टाइप से हो जैसे ने टोक्री वाला आपने कभी देखा होगा लक्ष्मिनगर में तो क्या हुआ, डेली मेरा मन बन रहा था, कि आज गोलकपे खाऊंगा, आज खाऊंगा, आज खाऊंगा, बट नहीं खा पा रहा था, चलो कभी निकलना पड़ा, फटावर से क्लास है, फिर उसके बादी, अब कल मैंने सोच रखा था, कि आज मैं पक्का खाऊंगा, कल मेरी क क्रमल जा रहे हो, आपका मन कुछ खाने का नहीं है, बट कुदरती अगर कोई खाने की चीज़ दिख जाए, उस ट्रम अचानक मन हो जाता है, चलो आज खाई ही लेते हैं, ठीक है तो गोलकपे वाला था, तो क्या हुआ, कि मैंने उसको बोला, मैंने भी शेक को बोला, मैंन मैंने इसको बोला, चेंज है, कहा रहा है, तो मैंने कहा रहा है, बाद में खा लूँगा, मैंने कहना क्या रहा हूं, कि अगर उस ट्रम 20 रुपे होते खुले, तो शायद में 20 रुपे की खा भी लेता, बट 500 थे, 500 मेरे, मैं यह नहीं कहा रहा है, बट मैंने बचा लिए, कि अगर खुले वैसे आप लेके चलोगे, वो खर्च होते रहेंगे, और अगर वोई 2,000 रुपे लेके चलोगे, वो इतनी जल्दी खर्चनी होगा, तो यही सेम चीर है, तो अभी शादी में ही बोला, कि सर मेरी आप पांट पांट जार पे सेलरी काट लो, आप मेरी को 25 र पर बन सेलरी है, अभी शेख 20 र ले रहा है, 5000 पीफ में डाल रहा है, क्या 5000 में भी डालूँगा, अब पीफ के खाते में कितने हो गए, अब यह 10 र मेरे यह भी शेख के हैं, बट अभी मिलेंगे, रिटेर्मेंट पर मिलेंगे, अच्छा, अब क्या हुआ, अब दस र रिटेर्मेंट होगी, और मैं एजियूम कर रहा हूँगी, तो 30 साल मेरी कंपरी में काम करेगा, अब 30 साल के बाद रिटेर्मेंट लेगा, पांच जार तुने अब डाले, पांच जार फीड डाले, अगले मीने पांच जार, अगले मीने पांच जार, अगले मीने पांच ज भी पांच तेरी आए पांच मेरे आए अधसे होगे तो क्या हम दसको ना कर दे कि जो भी इंसार भाए oudस नो बाल वह बया है हुआ कि रहा हुआ हो अब सूच कि बॉलना एक सालमे साथ Заर Mu बहुद पूरे कितने हो गए एक लाग बीज़ार मान लो एक लाग बीस हजार पे अगर पांच परसेंट इंट्रस्ट भी लगाऊं तो छे हजार पर इंट्रस्ट आ रहे हैं एक साल का तीस सालों में सरी इंट्रस्ट आ गया एक लाग असी जार और जबकि वो क्यूमिलिटीव होगा तो ज्यादा होगा तो कहीं निए 36 लाग की मिलें चार्श लाग मिलें गाए तो क्या फाइदा हो नहीं अब सुना कॉश्चन के कॉश्चन सुनो क्या अब मैं कॉण सा देना बस करे यह है बीजी और यह है अभी शेक किकभ और हमने खुल अदो कर छाता कि कोई पी आफ मान अभिशेक ने डाले 5.000, इसकी salary पच्टीजार पर मन थी, इसने 5.000 P.F. में डाल दिये, इसके बस कितने डा गए, 20, अब P.F. में हो गए 10, 10 को मैंने कर दिया, invest, ठीक है, अब 10 को मैंने invest कर दिया, माल लो अभी यहां पर investment से आएगी income अब ये income किस पे आ रही है पांचर जो मैंने लगाए उस पे भी आ रही है पांचर जो भी शेक ने लगाए उस पे भी आ रही है इस दोनों भी आ रही है ना अब ये income भी किसकी है अभी शेक की और फिर ऐसे करते करते हर महीने ये काम होगा हर साल ये काम होगा फिर after 30 year ये पैसा लमसम 40 लाख रुपे अभिशेक को मिल जाएगा अब कोश्चन क्या है चार कोश्चन है बस अगर ये चार कोश्चन आप समझ गई तो PF खतम है अगर ये चार नहीं समझे तो PF बड़ी दिक्कत है सबसे पहला कोश्चन अब काम की बस स्टार्ट हो गई है सबसे पहला कोश्चन अभिशेक की सेलरी कितनी थी सारे बच्चे बोलो जी कितना PF में डाला हाथ में कितने है अब पहला कोश्चन ही आ रहा है कि अभिशेक ने जो 5 आर PF में contribute किये तो उसके contribution का उसके हाथ में treatment क्या होगा मतलब कि जब अभिशेक साल के end में salary दिखाएगा तो वो अपनी salary 20 जर multiply 12 2,40 दिखाएगा या 25 जर multiply 12 3,00,000,000 दिखाएगा ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ सुनलो पहले answer देने से पहले अगर वो 3,00,000,000 दिखाएगा तो महला आपने क्या किया जो उसने contribute किया उसका contribution उसके हाथ में taxable कर दिया क्योंकि taxable कर दिया तो salary 3,00,000 आ गई न अगर आपने कहा वो non taxable तो फिर salary 2,40 है तो पहला question ये कि employee के contribution का employee के हाथ में treatment क्या होगा दूसरा question जो मैंने पांच-जार डाले क्या ये 5000 का फाइदा employee को हुआ नहीं हुआ तो second question employer के contribution का employee के हाथ में treatment क्या होगा नहीं जूडेंगे तो second question निकल क्या रहा employer के contribution का employee के हाथ में treatment क्या होगा answer छोड़ दो भी तीसरा question दोनों के contribution पे जो interest आ रहे है उस interest का employee के हाथ में treatment क्या होगा taxable और non-taxable कुछ तो होगा ना भाई पैसा उसको मिल रहा है तो पैसा उसको मिल रहा है इंकम तो उसको हो रही है तो क्या करें उसका and last question जब पैसा retirement पर मिलेगा तो retirement पर मिलने वाले पैसे का employee के हाथ में treatment क्या होगा यह चार question है और अब समझदार अगर हो तो तीन question during job के है एक question retirement के बाद का है और तीन question arise तब हो रहे है जब वो employee काम कर रहे है और एक question arise तब हो रहे है जब वो इसकी retirement हो रही है तो पहले मैं को चार question बोलो कौन कौन से रहे बताओ पहला question क्या है चलो मैं बोलूँगा आपने मेरे पीछे बोल रहे है question number one यह है employee के contribution का employee के हाथ में treatment क्या होगा भू तेज बोला आपने तो आपके वाज जदा मेरी वाज लग रही है पहला question यह है अब ध्यान सेगे ना कैसे बोलना अपने ठीक है रही पहला कोशन यह है employee के contribution का employee के हाथ में treatment क्या होगा ऐसे क्या होगा क्या होगा यह कोशन है यह कोशन है ना करे वारा बोलते हो हाँ कहां गया था ऐसे नहीं बोलते हैं आप अगर किसे बोलते हो तो आपका हाथ ओटोमेटिक लिए ऐसे नहीं नहीं होता है ना लायक हो फिर तो आप ऐसे होता ही तो है हां कहा हो क्या है एस ऐसे होता है ना तो यह होता है इसका मतलब यह से आप पूशन होगा चलो दुबारा से एंपलोई के कोंट्रिविशन का एंपलोई के हाथ में ट्रीटमेंड जिसको भगवारे दो दो हाथ दी नहीं वो करेगा जी बाकी छोड़ सकते हैं दुबारा से ना लायक employee के contribution का employee के हाथ में treatment ऐसे क्या होगा ऐसे नहीं करना क्या होगा नालाइक ऐसे क्या बज़ा करना क्या होगा क्या होगा ऐसे क्या ऐसे बुलना क्या होगा ठीक है रही एक वार question नमर बन दुबारा बोलो प्लीज employee के contribution का employee के हाथ में treatment क्या होगा अब दूसरा कोशन चलो कोई बात ने आपको आतर पड़ जाएगी सेकिन कोशन ये है एंप्लोईर के कोंट्रिविशन का एंप्लोई के हाथ में ट्रीटमेंट क्या होगा अब बोलो क्योंकर सेकिन कोशन क्या है एंप्लोईर के कोंट्रिविशन का employee के हाथ में treatment क्या होगा तीसरा question दोनों के contribution पर दोनों के contribution पर जो interest आएगा उस interest का employee के हाथ में treatment क्या होगा यह क्या होगा इनी नहीं बोलना ना लाए chorus कर रहोगा मेरे पीछे line फुरी बोलनी है तीसरी line बोलो क्या थी क्या थी इसरी line दोनों के contribution पर जो interest आएगा उस interest का employee के हाथ में treatment क्या होगा Oh my God साहा कुशन मर फोर कौन से है कि retirement पर retirement पर जो lump sum पैसा employee को मिलेगा उस lump sum पैसे का employee के हाथ में treatment क्या होगा क्या 4 questions समझ में आते हैं अब question number 1 से आप बोलो के मैं देखोंगो आप कैसे बोल ते हैं बोलो जी बोलो बोलो गपराएं मत करो हाँ employee के contribution का employee के हाथ में treatment क्या होगा दूसरा question employer के contribution का employee के हाथ में treatment क्या होगा क्या होगा ऐसे जो नहीं करेगा तर फिर देख लेंना क्या अई करने में इसे बता तो सही क्या दिख्कत आ रही है एसे करने में आपको लग तो क्छी करो ना क्या हो गया दूब करäter आप तो चाहि ठेए क्या होगा थे चलो con कोशon नूमर बन से स्टाट करो employee के contribution का दुबार बोले एक बाद बोलो अब दूसरा question बो employer के contribution का कि कोंट्रिबुशन पर जो इंट्रेस्ट आएगा उस इंट्रेस्ट का एंप्लोई क्या होगा ऐसे नहीं करना अरे नाला ऐसे बचार रहा है ऐसे होता है क्या होगा ठीक है अब लास्ट कोशन क्या था फिर कि रिटार्मेंड पर जो लमसम पैसा एंप्लोई को मिलेगा उस लमसम पैसे का एंप्लोई के हाथ में ट्रीट्मेंड क्या होगा बचा गया नहीं आया यह समझ में आ गया क्या होगा इधर देहां से प्लीज बातचीत नहीं, अब चार कोशन निकल क्या रहे हैं जी बस, अगर ये चार कोशन आपको समझ में आ गए, तो it means PF हमारा almost back है, एक बार लास्ट वें बोल रहा हूँ, सबसे पहला कोशन, जो 5000 एंप्लोई ने कोंट्रिबूट किये अपने PF में, उसके क उसके हाथ में हम क्या करेंगे, ये कोशन नमर बन है, कोशन नमर टू, जो 5000 एंप्लोईर ने डाले उसके PF में, तो इसके कोंट्रिबूशन का, उसके हाथ में ट्रीटमेंट क्या करेंगे, कोशन नमर थ्री, दोनों के 10,000 होगई, उस 10,000 पर जो इंटरस्ट आ रहे हैं, उस interest का employee के हाथ में treatment क्या करेंगे and question number four जब वो retire होगा retirement पर जो लमसम पैसा उसको मिलेगा उस लमसम पैसे का employee के हाथ में treatment क्या होगा अब government करती है वो depend करता है यह PF कौन सा है अगर यह PF SPF है तो treatment थोड़ा सा लग करेंगे अगर यह RPF है treatment थोड़ा सा लग करेंगे अगर यह URPF है treatment थोड़ा सा लग करेंगे अब एक बात में को सोच के बताओ नाम सही लग रहा है SPF फुल फोम बोलना क्या है statutory provident fund अब एक बार मैं आपको दिखाता हूँ आप मुरे यहां बोल के बताना देखो यह सबसे पहला यहां पर निकल क्या रहा है एक बार चेक करो देखो जी यह हमारा SPF है यह हमारा RPF है यह URPF है आप RPF यूर पर को छोड़ दो अभी दिमाग होने जाए RPF SPF के अंदर अज देखो question number one मैंने क्या लिखा है employee के contribution का employee के हाथ में treatment क्या होगा तो उसने अब answer दिया answer दिया answer दे रहा हो उसने answer क्या दिया कह रहा taxable कहां से बढ़ना taxable and eligible for deduction under section 80C इसका मतलब क्या है कि employee का contribution employee के हाथ में taxable होगा but 80C में से deduction मिल जाएगी उसको मैं कहना क्या जा रहा हूँ कि अभिशेक अगर government department में काम कर रहे है तो अभिशेक अपनी salary 20,000 पर मंत नहीं दिखाएगा 25,000 पर मंत भी दिखाएगा government ने का भाई तेरी salary तो 25,000 है ना तुने 5,000 contribute किये माना 5,000 contribute किये तेरी salary तो 25 ही है तो जब तो अपनी gross salary दिखाएगा तो gross salary जो होगी वो तेरी 3,000,000 ही मानी जाएगी तो फिर जो मैंने contribute किया तो क्या मुझे होगी फाइदा मिलेगा नहीं? मिलेगा जब तेरी gross total income निकल के आ जाएगी उसमें से हम माइनेस करेंगे deductions और deduction जो होगी वो ATC मेंस माइनेस हो जाएगी बट यहां पर एक कमाल की बात है कि ATC में maximum limit जो है वो देड़ लाग की है अब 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 कात्म को सोच के बताना अभिशेक नेगर 5000 परमंत कोंट्रीबुट किया तो पूरे साल में कितना कोंट्रीबुट किया साथ हजार क्या वो डेड़ लक्स से कम है तो पूरा का पूरा साथ हजार पे अभिशेक अपनी टोटल इंकम निकालते हो माइनस कर सकता है बट वो माइनस करेंगे टोटल इंकम इसमें दोबारा बोल रहा हूँ ग्रोस टोटल इंकम जब निकल कराएगी तब माइनस करना है सेल्री की जब इंकम निकालनी है उसटा माइनस नहीं करना एकजाम में कोशन आ गया आप देखो कोशन कैसे बनते हैठ बचा गलती करता है पीएफ में एकजाम में कोशन आ गया आपकी basic सेल्री 25 गर परमंत है उस में से 5,000 रपे आपने P.F. में डाल दिया आपकी सेलरी हैट में कितनी income taxable होगी तो बच्चा गयता है 25 में से 5 गए 20 multiply 12, 42, answer गलत है 25 में से 5 डाले तो कितने बचे 20 बट क्या हमें 20 दिखाने है 25 दिखाने है तो 3 लाख रवे की पूरी income दिखानी है अगर वो total income मांगता अगर वो गयता total income बताओ तो फिर 3 लाख में से 60,000 माइनस करके 2,40 आती है सर फरेक है total income और salary income में total income निकलती है gross total income minus में deduction तो जो एटी सी की deduction उसमें बोली है यह internal नहीं है यह external है मतलब जब gross total income निकल क्याएगी उसमें से minus कर देंगे बड़ जब salary income निकालेंगे उस time minus नहीं करेंगे ठीक है अब देखो मैंने यहाँ पर क्या लिख है आगे taxable and eligible for deduction under section 80C subject to limit और वो limit कितनी है डेड़ लाखर पे यह दियान लेगे ठीक है आच आप सुनो basic salary 25,000 है बहुत यहाँ सुना basic salary 25,000 है पांच जार पे आपने पीएफ में contribute कर दिये पांच जार पीएफ में contribute कर दिये तो question निकल क्या रहा है salary आपको दो चालिस दिखानी है तीन लाख दिखानी है अब अगर आपने basic salary तीन लाख दिखा दी है तो क्या आप दुबारा से साथ हजार पे एड करोगे या ओल्रेडी बेसिक salary में एड है क्योंकि आपने पूरी बेसिक salary दिखा दी ना या तो आप क्या करो बीज़ार मुल्टिप्लाइब बाना दो चालिस प्लस में साथ करो तो तीन दिखा दो जब ओल्रेडी आपने basic salary पूरी दिखा दी है तो क्या ओल्रेडी उसमें contribution भी एड है या नहीं है तो क्या दुबारा से एड करोगे या ओल्रेडी एडिड है अगला point परना क्या लिख्या मैंने मैंने एगले point में लिखा है अगर basic salary का full amount ले लिया है तो दुबारा से एड नहीं होगा क्योंकि वो already contribution जो होता है वो basic salary में add होता है और अगर basic salary आप ले चुके हो यह बहुत सारे बच्चे गलती करके आते हैं सर यह special यह किसी book में लिखाओ नहीं मिलेगा आपको यह वो point है जो बच्चे गलती करते हैं क्योंकि बच्चे गलती क्या करते हैं बच्चे गलती क्या करेंगे salary 25,000 पर मनत है उसमें लिखाओगा basic salary 25,000 पर मनत फिर नीचे सब कई गलत है कि जब ओल्रेडी आपने बेसिक सेलरी पूरी ले ली है तो उसी में तो कॉंट्रिविशन है या तो आप क्या करो पचीस जार में से पांचार हटाओ और जब ओल्रेडी आप बेसिक सेलरी पूरी दिखा चुके हो तो दुबारा से उसमें एड मत करना बस यह बाद ध्यान दो जाए तो बताओ अब पहले कोंट्रिविशन का एंपलोई के हाथ में ट्रीटमेंट क्या आंसर है टेक्सेबल एंड फोर डिटक्शन अंडर सेक्शन 80C subject to limit और वो limit कितनी है देड़ लाग तक बस यह बाद ध्यान दो अब सेक्टन कोशन क्या था एंपलोईर के कोंट्रिविशन का एंपलोई के हाथ में ट्रीटमेंट क्या होगा अब उसका आंसर देखने है आओ जी इधर देखो आंसर क्या लिखा है एंपलोईर के कोंट्रिविशन का एंपलोई के हाथ में ट्रीटमेंट क्या होगा फुली एगजम्ट कुछ भी नहीं होगा अगर एंपलोईर ने 5000 पर मन डाले है वो पैसे एंपलोई कहीं है बट गवर्मेंट करें हम उसके हाथ में एगजम्ट करेंगे रीजन क्योंकि वो हमारा एंपलोई है उसको SPF मिल रहा है मैं बात कराओ SPF की वो गौर्मेंट डिपार्टमेंट है ना तो गौर्मेंट ने का हम जितना मर्जी कोंट्रिवूट करें तुमें क्या तो अगर हम कोंट्रिवूट करें एंपलोई के पीएट में एंपलोई के हाथ में कोई टेक्सिबिल्टी नहीं है सारा का सारा एक्जम्ट है तो एंपलोई कोंट्रिविशन इन हैंस ओफ एंपलोई फुली एक्जम्ट कोई भी टेक्सिबिल्टी नहीं है अब अगला कुशन क्या था? दोनों के कॉंट्रिविशन पर जो इंट्रेस्ट आएगा उस इंट्रेस्ट का एंप्लोई के हाथ में ट्रीट्मेंट क्या होगा? अच्छा दोनों के कॉंट्रिविशन का मतलब क्या है? क्या एंप्लोईर के कॉंट्रिविशन पर इंट्रेस्ट क्या है अब गोर्मेंट पहले कहती थी एक साल पहले भी हाँ अमेंडमेंट आ चुकी है आधे बच्चे पी एफ कोन से चोड़ के जाते हैं रीजन के है क्योंकि अमेंडमेंट आने के बाद थोड़ा हो गया अब गोर्मेंट के देखो जी अब ध्यान से पढ़ना अगला अगला पैंट क्या है एंप्लोई के कोंट्रिविशन पर जो इंट्रेस्ट आएगा उसका एंप्लोई के हाथ में ट्रीटमेंट क्या होगा 31 मार्द 21 तक गोर्मेंट कहती थी एक्जम्ट है फिर 1 अपरल 21 से लोग चेंज हो गया अब गोर्मेंट कह रही है अब जो लोग कोंट्रिविट कर रहे हैं SPF में अगर उनका कोंट्रिविशन पूरे साल का धाई लाग तक है पूरे साल का धाई लाग तक है तो उस पे आने वाला इंट्रस्ट एक्जम्ट है और अगर उनका कोंट्रिविशन पूरे साल में धाई लाग से ज़्यादा है तो फिर आने वाला contribution जो होगा, जितना excess contribution पे interest होगा, वो taxable है, मतलब मैं example देता हूँ जी, अब दो मिन यहां पर ध्यान देना बस, पांच मिन की बात हो रहे हैं, पांच मिन यहां पर ध्यान दो, SPF हमरे कथम है, एक बात मैं को सोच के बताना, एंपलोई ने SPF में तीन लाकर पे डाले, और उस तीन लाक पे interest आ रहे है, आठ परसंट, आठ परसंट का rate है, बताओ, 31 मार्च 21 तक, जो तीन लाक पे आठ परसंट इंटरस्ट था, चोवीस दार पे का, चोवीस दार आएगा ना, तीन लाक का, चोवीस दार बन किया, वो च एंटरस एक्जम्ट है, धाई लाक के उपर आने वाला interest taxable है, अम एक बताओ, धाई लाक से उपर कितने है, पचास जार, तो पचास हजार पे का, आठ परसंट, चार हजार पे का, इंटरस अब एंपलोई के हाथ में taxable है, बस यह है, अब देखो, मैंने यहापर क्या लिख से पढ़ना, क्या लिख है, if contribution up to 2.5 lakh, तो क्या लिख है, interest accrue on such contribution is exempt, और फिर मैंने क्या लिख है, if contribution more than 2.5 lakh, interest accrue on excess contribution is now taxable, अभी हो चुग है taxable, अगर contribution धाई लाक तक है, जितना मर्जी percent interest है, सारा exempt है, अगर contribution धाई लाक से जादा है, तो जो धाई लाक से उपर वाला portion होगा, वो interest अब employee के हाथ में taxable, sir, तो जो employer, यह तो आपने बोला, employee के contribution का, अब employer ने भी तो contribute किया है, तो उस पर आने वाला interest क्या होगा, government करी employer के contribution पर आने वाला interest, fully exempt है, इसमें कोई limit नहीं है, आप समझ सकते हैं क्यों, क्योंकि employer कोन है, government, तो government ने का हमारा contribution भी exempt है, और हमारे contribution पे आने वाला interest भी exempt है, भी हम तो खुद government है ना, तो हम contribute कर रहे हैं, वो contribution भी exempt है, और उस contribution में आने वाला interest भी exempt है, बड़ जो employee ने contribution किया, वो taxable, deduction मिलेगी ए T.C. में, और उसके contribution पे आने वाला interest taxable हो सकता है, कब अगर उसका contribution धाई लाग से जाता है, और बताउं आप समझदारो, धाई लाग से जादा वो ही contribute करेगा, जिसकी साल की salary कम से कम 40-50 लाग होगी, ओव्यस ही बात है, आल लोगों की साल की salary 6 लाग होती है, वो dialogue PF में कैसे डालेंगे, ये उन लोगों के लिए लेकर आए, क्योंकि ना, लोग सर actual में government को पागल मर रखा था, पत इनकी salary 70 लाग पर साल की है, पापा की salary 70 लाग पर रेनम की है, इनके दिमाग में एक चीर होती थी, क्यों ना मैं SPF में 20 लाग डाल दू साल के, क्यों होई ये चीज, कि 70 लाग salary है, 20 लाग PF में डालूगा, 50 लाग तो बचेंगे, फिर 20 लाग PF में डाले, 20 लाग का interest, कितना जाता, अब पहले लिखा था exempt, तो लोग planning करते थे, मोटी salary उठाके PF में डालती, वहाँ से कमाया interest सारा exempt, अब लोगों को लगा यारे तो दिमाग खराब कर रखा है इंदोंने, भई हमारी intention ये थोड़ा है, भई लोग तो क्या कर रहे हैं, भई आप मोटी salary लेते हैं, PF मे कर लेते हैं, तो government ने का सुनो मेरी बात हम, हम एक limit लगा रहे हैं, अगर तुमारा contribution पूरे साल का धाई लाग तक है, तो फिर तो आने वाला interest exempt है, बड़ा अगर पूरे साल contribution धाई लाग से जाधा है, तो जो excess value होगी धाई लाग से उपर गी, उस पर जो interest आएगा, वो सारा exempt है, reason क्योंकि आप क्या हो, आप employee government के हो, तो retirement पर मिलने वाला सारा पैसा क्या है, ठीक है री, अब चार question, answer देदो उस मुझे, अब सुना धी, हमारे एक RPF बचेगा, एक बचेगा URPF, तो maximum 20-25 मिन का topic मेरा ओर है, तो परसो की class में पहले में 25 मिन वो खतम कराऊंगा, बट, एक काम आपको homework दे रहूँ, और homework जो नहीं करेगा, मुझे पता लग जाएगा next class में, क्योंकि मैं यहां बुलाओंगा उस बचे को, तो पता लग जाएगा, आपने किया नहीं किया, और sincere के से करके आना, request आप से हाथ चोड़ के, 15-20 मिन निकालने है, बस I think आप इत कांसर क्या होगा, ठीक है ना, अब दिमाग में चार कोशन ने किया ना, चारो कांसर, SPF मैंने बता दिया, अब एक बार आप लास्ट पूछता हूँ, पहले बताओ, पहला कोशन क्या था, सारे बचे अनर्जी से बोलो, employee के contribution का, employee के हाथ में treatment क्या होगा, employee के contribution का, employee के हाथ म क्या कोई limit है या limit नहीं है, कितनी limit है, कोशन नमर टू बोलो, employer के contribution का, employee के हाथ में treatment क्या होगा, fully exempt, तीसरा कोशन क्या है, employee के contribution पर जो interest आएगा, उस interest का, employee के हाथ में treatment, अच्छा, अगर employee contribution धाई लाग तक है तो, आने वाला interest क्या है, इंट्रेस्ट क्या है, exempt, अगर धाई लाग तक contribution है, और अगर contribution धाई लाग से जाता है, तो contribution taxable या interest taxable, पूरी value का, अगर मेरा contribution चार लाग है, तो, देड़ लाग पे आने वाला interest होगा, वो क्या अगर दोगे, अच्छा, फिर अगला question, employer के contribution पर जो interest आएगा, उसका treatment क्या होगा, बस ही है, तो कोशन आपने दिमाग में सैट करने है, कोशन मैं सैट कर चुगा हूँ, उसके answer इसमें लिखे हुए, ठीक है, तो मैं आपके group में डाल दूँगा, सब बच्चों ने एक बार जरूर देखना है, मैं दुवारा कह रहा हूँ, जो जो बच्चा देखके ही आएगा, क्लास से बाहर जाएगा, मैं पहले ही कह रहा हूँ, उसलों आप चाहे बूरा मानों जाए कुछ ही मानों, तो एक बार प्रोविडेंट फंड आपके सामने यहां पर है, फटावट से एक बार रिवाइस करते हैं, उसके बाद फिर हम स्टार्ट करेंगे आज के क्लास जी, ठीक है नहीं? लाष्ट क्लास में हम अपना पीयएफ का टोपिक हमने स्टार्ट किया हूआ था, अब पीयएफ के अंदर मैंने कहा था कि आपके मेंली चार तरह के पीयएफ होगी, पहले-पहल तो दो तरह के पीयएफ होगी, एक तो होगा आपका पीपीएफ, होगा अब EPF में तीन केटेगरी होंगी या तो वह होगा SPF या वह होगा RPF या वह होगा URPF अच्छा अगर मैं SPF, RPF और URPF की बात करूँगा ना इन तो इन साभी PF में आपके में लिए चार कोशन निकल के आते हैं और अगर यह चार कोशन हमें समझ में आते हैं तो PF हमें समझ में आएगा ने तो PF में दिक्कत है याद करो वह चार कोशन कौन-कौन से निकल के आ रहे हैं सबसे पहला कोशन मैंने कहा था कि employee के कोंट्रिबिशन का employee के हाथ में ट्रीटमेंट क्या होगा पहला कोशन यह निकल के आ रहे हैं फिर दूसरा कोशन मैंने कहा था कि employer के contribution का employee के हाथ में treatment क्या होगा तीसरा question ये निकल के आ रहे है फिर चोथा question मैंने खादा कि दोनों के contribution पर जो interest आएगा उस interest का employee के हाथ में treatment क्या होगा तीसरा question ये निकल के आ रहे है कि employee जब है अपनी salary calculate करेगा तो salary में अपने contribution क्या करेगा employer क्या करेगा दोनों के interest का treatment क्या होगा और जब retirement के बाद पैसा मिलेगा उस time पर क्या होगा अब अभी तक हमने SPF पूरा complete की है अब SPF के अंदर मैंने का था कि employee जो भी SPF के अंदर पैसा contribute करेगा तो वो टेक्सेबल बट एलीजबल फो deduction अंडर सेक्शन एटी सी और टेक्सेबल का मतलब मैंने क्या का था कि टेक्सेबल मतलब यह होता है कि आपकी तो basic salary होगी अगर आपने basic salary पूरी ले रखी है फिर तो कोई भी treatment नहीं करेंगे reason क्योंकि उसके अंदर add है अगर आपने basic salary में से minus करती है तो जो amount आपने दिखाया उसमें आपको add करना पड़ेगा फिर जब total income निकालोगे तो एटी सी में से डिएड़ लाग तक का benefit क्लेम कर लोगे यह सारी बाते हमने की आगे फिर मैंने कहा था कि एंप्लोईर contribution करेगा SPF में वह सारा exempt होगा क्योंकि government है तो government ने का हम जितना मर्जी contribution करें वह employee के हाथ में कोई treatment नहीं होगा फिर तीसरा मैंने का था कि दोनों के contribution पे जो interest आएगा उसका treatment क्या होगा अब यहां पे फिर अगला मैंने कहा था कि employer के contribution पे जो भी interest आएगा वह सारा का सारा क्या हो जाएगा जी exempt उसमें कोई दिक्कत नहीं है तो मुद्धा यह निकल क्या रहा है कि employer contribution वह उसका आने वाला interest भी exempt है फिर आगे मैंने कहा था कि retirement के बाद जो लंसम पैसा मिलेगा SPF का वह भी सारा का सारा क्या होगा exempt उसमें कोई भी taxability नहीं होगी तो इसमें बस दो पाइंट ध्यान देने वाले हैं एक तो employee contribution वह taxable है फिर ATC में allowed होगा दूसरा employee contribution में इंटरस्ट आएगा वह भी कुछ taxable होगा वट वह तब होगा अगर contribution धायलाक से जाता है अगर contribution धायलाक तक है तो आने वाला interest क्या हो जाएगा exempt तो यह सारी बाते हमने स्पीएफ के अंदर के अब एक कोशन सोल्व करेंगे स्पीएफ का उसके बद फिर हम आएंगे लिए आर्पीएफ के ओपर चीए तो एक बार ऐसा करो पहले कोशन लिखो स्पीएफ का और फिर हम करेंगे आर्पीएफ की स्टार्टिंग जो सबसे इंपोर्टेंट है और एक्जाम में कोशन पक्का पक्का बन सकता है कि लो जी और एक कोशन लिखो अच्छा स्पीएफ का मैंने वैसे कोई कोशन करवाए था नहीं करवाए ना चीक है लिखो नहीं यहां पर कि मान लो अब यहां पर बेसिक सेलरी जो है कि वो दियो हुई है छें लाक रुपे पर मंथ छें लाक रुपे पर मंथ टीक है इसके बाद डिये दिया हुए है डिये है टैन परसेंट ओफ बेसिक सेलरी और फोर्टी परसेंट फोर उटोए फिर यहां दिया हुए एंप्लोई कोंट्रिबीशन कि इन एस्पीएफ एंप्लोई कोंट्रिबीशन इस्पीएफ जो है वो है मान लो चार लाक रुपे पर एनम फिर आगे लिखाओ है एंप्लोईर कोंट्रिबीशन इन एस्पीएफ वो है चार लाक रुपे पर एनम इसने भी सेम कोंट्रिबीशन की है ठीक है फिर यहां पर दिखाओ है इंट्रेस्ट इंट्रस्ट ओन एंप्लोईर एंड एंप्लोई कोंट्रिबीशन एट परसेंट पर एनम एट परसेंट पर एनम है ठीक है अब हमें क्या निकालना है हानी बेसिक सेलरी परमंत है बेसिक सेलरी परमंत है हमें निकालना है एक तो टेक्सेबल सेलरी ही और एक हमें taxable income निकालनी है अब पूरी क्लास से कोशंन है अगर टेक्सेबल सेलरी निकालनी है तो सबसे पहले मैं क्या लूँंगा बेसिक सेलरी जो है आपके टी यह जो है वह आपकी दिए 6ु4,000 dal के आपकी बेसिक सेलरी निकल के आ रही है इसमों को तो निकत लिए अच्छो अब क्या कर देंगे दी ए जोड़ देंगे मेरा पूरी क्लास से कुशन आप डी ए कौन सा जोड़ेंगे नॉर्मल वाला या उटोए वाला नालायक सब्सक्राइब नहीं जोड़ेंगे ना हम भी ग्रोस सेलरी निकाल रहे हैं अभी हम Gross Celery निकाल रहे हैं, तो उल्लाए सेलरी में तो जो डीय होगा वो जुड़ेगा, इसमें उटएगा तो मतला भी नहीं है तो जितना भी Total Do Das है वो सारा आप जोड़ोगे तो ट्रीय मेरा कितने है जी total 2 है तो 10 परसेंट सेलरी पूरी ले ली है तो क्या दुबारा से उसको एड़ करोगे नहीं करोगे नहीं क्योंकि आपने ओल्री बहत्तर लाख ले लिए कि या तो आप क्या करो बहत्तर लाख में से अब employee contribution माइनेस कर दो फिर उसको जोड़ दो बात एक यह बड़ अगर ओल्रेडि आपने कि यह तो वैसे एक्षम्ट होता है यह तो वैसे एक्षम्ट होता है इसका कोई भी treatment नहीं होगा कि है फिर यहां पर लिखोगे एड कर दोगे interest क है या इंद्रस्ट ऑन एम्पलोई 놀is आ क्उन ह wageाटने झायका तर एक बास सोच के में बताना लिस अग देटलाक से उपर है जितना contribution है 4 लंग है टेटलाक तो देड़ लायक से कितना हुपर है देड़ लाक का मैं किसा पताया कि जो थाक्र div कि मद धायलाक कि माद से ऊपर contribution देजंग मत उसके उपर पर मेरे मेरा पूरी क्लास से कोश्चन है क्या वो टेक्सेबल है वो तो एक्जम्ट है वो तो जितना मर्जी हो उसमें कोई भी ट्रिक्टमेंट नहीं करें अच्छा अब यह मेरी ग्रोस सेलरी निकल के आगई तो 72 लाख प्लस में डिये प्लस में 12,000 पर यह तो 79,32,000 यह मेरी ग्रोस सेलरी निकल के आगे इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है पक्का पक्का जी उसके बाद फिर यहां पर इसमें से माइनस कर दोगे स्टेंडर डिड़क्शन जी इसमें से आप माइनस कर दोगे स्टेंडर डिड़क्शन अब अगर आप इसमें से अब स्टेंडर डिड़क्शन म कि मेरी टेक्सेबल सेलरी निकल के आ दिए अच्छा फिर अब मुझे निकालने है टोटल इंकम यह मेरी टेक्सेबल सेलरी है अब सोच के बोलना अगर मेरी टेक्सेबल इंकम निकल के आएगी तो इसमें से माइनस कर दूँगा डिरक्शन अंडर सेक्ष्ण एटी सी टेक्सेबल इंकम निकल के आ रहे हैं अब बताओ इसमें कोई दिक्कत कि दन है कि पुलिकट तो नहीं फक्का पक्का तो एक बार तुबारा बतादो सेलरी के बाद अब बात में को बता पहले तो मुझे बताओ मेरे पूरी क्लास से कोश्चन है कि आपको मैंने खाता कि हमें तो डिडक्शन से कंचink MEARTA consider it इसके अलवार किसी ऑर एλक गोड़िक बन गई तो आगई तो यही मेरी trust स्ट बद गईति तो जाफ फिक्र निंग करेंगे इसमें सो मैनेस करेंगे न थो इसमें सरह अगर सेंदर देख्शन माइनस करोगे यह मेरी टैक्सेबल सालरी है फिर अगर इसमें से एटिजिटी वाली अगर आप डिडेक्शन माइनस कर दोगे फिर आपकी टोटल इंकम निकल जाएगी बसे बाद यहां दो चार लाख मैने क्यों किया क्या मैंने कर Fayette लग तक्की लिमीट होती है अब मैंने साथ लाक क्रुमिषन यह सपाइल मैंस का यऐ थ्लाध राघ तककी लिमीटा पमाइभा अज़ुए दो जो चेला एक लाक मैंने लाख तक की लिमीट है तो तो आप करके दिखाऊए गया कि अगया नहीं कि स्टार्टिंग से लोग अगया अगया कि एंप्लोयर कॉंट्रिबुशन का देखो इंट्रस्ट एक्जम्ट है ठीकरी एंप्लोयी वाले का गॉर्मेंट ने का था अगर तुमारा कॉंट्रिबुशन ठीक तो इंट्रस्ट एक्जम्ट है अगर वह भाटाइलाग से उपर तो ट्रेक्से बले अब अगर मैंने चार लाक रुपे कॉंट्रिबुशन किया तो ड्रेलाग से कितना उपर है डेड़ लाक तो जो भी इंट्रस्ट होगा वह एम्प्लोई के हाथ में अगरे से बले है कर अगरे है अगरे डेने जी अट्शलों है हता रहा हुंची अ अब लिखो यह आपके अगला कोश्चन लिखो जो बेसिक सेलरी है मालो तो सात लाख परमन्त है अच्छाइब इलाग कहाँ से आया ड़लाक एटीशी की लिमीट ऐगे ऑपके मैंने एकल लिखवाये नहीं था कहीं है बहुत इसलिए बाता है चार लाग अपने कोंट्रिविशन किया लिमिट मेरी डेट लाग खरुबे की है तो माइनस कितने करूंगा तो इसलिए डेट लाग माइनस कर दिये बेसिक सेलरी साथ लाग पर मंत है डी ये डी जो है कि वह है कि टैन थाउजन पर मंत और ब्रैकेट में लिखे है फोर थाउजन पर मंत कि फोर उटोए कि टी इसके बाद एंप्लोई कोंट्रिविशन इन एस पीएफ टैन परसेंट ओफ बेसिक सेलरी कि टी आप्लोईर कॉंट्रिविशन इस पीएफ मैच विद एंप्लोई टी इंटर्स्ट ओन कॉंट्रिविशन नाइन परसेंट पर एनम आपको टैक्सेबल सेलरी निकालनी है और टैक्सेबल इंकम निकालनी है लोज अगर किसी ओर हैड की इंकम दी होगी तो उसे भी एड करेंगे बिल्कुल उसको एड करने के बाद फिर ग्रोस टोटल इंकम निकालनी है फिर एट्टी सी माइनस करेंगे जी सरे एंप्लोई कोंट्रिबूशन एंप्लोईर कोंट्रिशन सेम ही होगा आप बताओ जी मैं तो एक लाइन लिखी है मैच विद एमप्लोई कि अब मैच विद एंप्लोई का हिंदी में मिनिंग क्या है आप मुझे बताओगे अज़तिने मैंने डेड़ लाख बोला था कल आपने क्लास सईडंग से सुनी नहीं होगी मैंने सो परसेंट बोला था स्पीएफ के अंदर कि अब शेक नॉर्मली मैच करता है एंप्लोईर एंप्लोई दोनों का नॉर्मली सेमी होता है पर मैंने कहा लिखाई नहीं थी अच्छो तो लिख लेते ना ना लायक क्यों नहीं लिखा झाल हंजी टेक्सेबल सेलरी है इंकम इंकम कितनी टेक्सेबल सेलरी पचाशी लाँ तेईस हेजार एक्सो चलो जी इसके इलावा कोई अंसर यह यह है चलो एक बर बताओ जी मैं को कैसे निकाला अपने बेसिक सेलरी जो है वो है आपकी 84 लेक ठीक है इसमें डिये आएगा कितना आएगा जी एक लाख 20,000 टोटल डी आएगा ठीक है इसमें एंप्लोई कोंट्रिबिशन आएगा नहीं क्योंकि ओल्री बेसिक सेलरी में एड है उसके बाद एंप्लोईर वाला वैसे भी एक्जम्ट होता है उसके बद फिर यहां पर आएगा इंट्रस्ट ओन एंप्लोई कोंट्रिशन अब मेरा पूरी क्लास से कोश्चन है एंप्लोई कोंट्रिबुशन कितना किये हैं अले बेसिक सैलरी का दस परसंट तो बेसिक कितनी है 84 लाग तो contribution कितना की है 8,40,000 अब 8,40,000 में से 5,5 लाग तो बाहर निकाल दो इसका तो interest exempt है अब 5,5 लाग से उपर कितना हो गया पांच लाग 90,000 इसका interest जो 9% है वो taxable है तो 5,90,000 पे का 9% अगर मैं निकालूंगा तो 53,100 पे का interest ये taxable आगया ज़िए ठीक है ना क्योंकि contribution डाही लाग से उपर है फिर 53,100 पे का interest ये taxable आगया फिर employer contribution पे जो interest होगा वो सारा exempt है अब ये gross salary आएगी ग्रोस salary आएगी 84,000 प्लस में 1,20,000 प्लस में 53,100 तो आएगा 85,000,73,100 फिर इसमें से आप माइनस कर दोगे standard direction अब अगर standard direction माइनस करोगे 50,000 पे की फिर आपकी taxable salary जो निकल क्याएगी वाएगी 85,23,100 ये taxable salary है इसमें से फिर अगर आप माइनस कर दोगे 80,000 के डेड आप रुपे तो आपकी taxable income जो है वो निकल के आजाएगी 83,000,73,100 ये answer निकल के आएगा अब बताओ कोई दिक्कत कोई परशाद हाँ जी कोई दिक्कत तो नहीं है पक्का पक्का लोग कर दूँ अगर SPF में से question बनेगा तो कोई गल्टी तो नहीं करके आओगे ठीक है तो question जो बनेगा वो इस तरह से बनेगा इसमें बस एक डिओन थान देने वाला interest वाला तो बस यह बदराना कि अगर contribution jelenak तक है फिर तो वह सारा interest exempt एंगर contribution italic से जयाता होगा तो access contribution पे जो भी interest होगा वह interested है Sabla को थी कि पख्का होई दिक्कत तो नहीं है चलो जब सुना ध्यांसे अब आप यह सारी वाते परसेंट बनता है अगर पेपर का लेवल बढ़िया करने है तो हमेशा वह कोशन डालेगा आर्पीएफ में से है और इसके अदर बच्चा गलती क्यों करता है आर्पीएफ पहले बहुत आसान हुआ करता था अब इसमें इतनी अमेंडमेंट्स आ चुकी है कि अमेंडमेंट्स के बाद कॉम्प्लिकेशन बढ़ गी है अब कॉम्प्लिकेशन बढ़ने के चक्कर में या तो बच्चा करता ही नहीं है यह समझाने वाले ने समझा दिया सामने वाले को समझ नहीं आया रहा हिओ तो बहुत ध्यान से पर नज सिंगल single point है यह easy बिल्कुल easy है SPF से भी easy है but problem के है points बहुत सारे हैं अब जब points बहुत सारे हैं तो दिमाग में memorize करने में दिख्कत आती है तो हम कोशिश करेंगे कि class में इसको retain करेंगे और class में कोशन करेंगे तो हर point को बहुत ध्यान से ना कि में क्या लिखा हुआ है अब सुनो ध्यान से अब SPF complete होने के बाद ना अब जो हमारा मेजर टाइम है वह सारा का सारा है आरपीएफ के लिए एक बार आरपीएफ से पहले वह चारा कोशन बोल दो वह चारा कोशन कौन से पहला कोशन क्या था जी Employee के Contribution का Employee के हाथ में जिस बच्चे को बढ़द ने दो दो हात दी है वह जुरू करके बोलेगा जी Employee के Contribution का Employee के हाथ में ट्रीट्मेंट क्या होगा अगला कोशन के जी employer के कोंट्रिबिशन का employee के हाथ में treatment क्या होगा तीसरा कुशन के दोनों के contribution पर जो interest आएगा उस interest का employee के हाथ में treatment क्या होगा और चोता कुशन क्या निकल किया रहे कि retirement के बाद जो लंसम पैसा employee को मिलेगा उस लंसम पैसे का employee के हाथ में treatment 10 तो चार कौशन निकल इन चारों कोशन दो वन बैर वन हमें देखना है कि एम्पलोई के हाथ मेंट में ट्रीटमेंट क्या करना है तो अपने दिमाग में 4 क्योशन लेकर चलना फिरम लेकिन चाहे employee SPF में contribution करें चाहे employee RPF में contribution करें दोनों का treatment सेम है taxable but eligible for deduction under section 80C maximum अप्त रुपीज डेढ़ लाग तो अगर मैं employee की बात करूँगा तो अगर आप यहाँ पर चेक परो देको मैंने क्या लिख है taxable and eligible for deduction under section 80C subject to limit और अगर basic salary का full amount ले लिया है तो दुबारा से एड नहीं करेंगे same वोई line जी लिखिया SPF में लिखिया तो लोजी एक कोश्चन तो खतम हो गया एक कोई दिक्कत ही नहीं है जो आपने SPF के अंदर पढ़ा सेम आपने आपने अंदर पढ़ा इन दोने में कोई फरक नहीं निकल के आ रहा है बट मुद्दा ही निकल क्या रहा है कि अगर employer ने contribution किया तो उसके contribution का employee के हाथ में treatment क्या होगा कि मेरा पूरी क्लास से कोश्चन है SPF में आपने क्या पढ़ा था SPF में SPF में SPF में क्या है अगर employer ने employee के SPF में contribution किया तो क्या पढ़ा था आपने fully exempt अभी यहां पर fully exempt कर देंगे तो सेम SPF नहीं बन जाएगा कि तो गर्मिन ने का कुछ तो हमें करना है कि माला कुछ तो हमें करना का मतलब कि कुछ exempt और कुछ टेक्सेबल अब कितना एक्सम्ट और कितना टेक्सेबल हमें आपने वह देखना है कि अब इतर देखोद यहां से अब government कहना क्या चारी है जी अब government कहना चारी है कि अगर employer के contribution का employee के हाथ में treatment क्या होगा second question यह यहां पर fully exempt है अब यहां चेक करो क्या लिख है कि अब government यह बात कहना चारी है कि अगर जान सुना अब government यह बात कहना चारी है कि नहीं से मालव फर एक्जंबल मैंने government से बुझा कि government कि माल मैंने अभिशेक के आर्पिएफ में contribution किया सहुं कि उश्में भी contribution किया मैंने भी किया इसका क्या होगा आपने बता दिया अगर मैंने contribution किया तो मेरा क्या होगा है तो government यह को आगर तो आरा contribution उसकी salary के 12% कि अगर टेरा contribution उसकी salary के 12% तक है फिर तो वो सारा कोंट्रिबिशन एंपलोई के हाथ में एक्जम्ट है अगर तेरा कोंट्रिबिशन उसकी सेलरी के बारा प्रसेंट से जादा है तो एक्सेस कोंट्रिबिशन एंपलोई के हाथ में टेक्सेड़ कि मैं दुवारा बोलूंगा एंप्लोयर ने एंप्लोई के आर्पिएफ में कॉंट्रिविशन किया मैंने अभिशेक के आर्पिएफ में कॉंट्रिविशन किया तो गोर्मेंट ने का ये बता तुने जो कॉंट्रिविशन किया क्या वो उसकी सेलरी के 12% तक है या 12% से जाता ह क्योंकि अगर तेरा contribution उसकी salary के 12% तक है फिर तो वो सारा exempt है अगर तेरा contribution उसकी salary के 12% से जाधा होगा तो excess जितना portion होगा वो employee के हाथ में रेक्सेबर मेरा पूरी last question है जो मैंने line बोली इस line का मतलब क्या है क्या इस line का मतलब यह है कि employer employee के आर्पीएफ में 12% ही contribution कर सकता है कि यह जित्रा मर्जी contribution करें बट एक्जम्ट जो होगा वह बारा परसेंट होगा कि अब गोर्मेंट ने का तुम मेरी बला से जितने उसकी salary है वो contribution कर दे मुझे क्या पैसा तेरह तो 20 परसेंट कर 50 परसेंट कर 100 परसेंट कर 200 परसेंट कर भाई पैसा तेरह जिंदगी तेरी जितना मर्जी सारा लुटा दें अब्लोई के ओपर हम जो एक्जम्ट करेंगे वो उसकी salary का 12% करेंगे अब जो भी उसके salary होगी उसका 12% जो निकाल ले उतना एक्जम्ट है उसके एक्सेस वाला उसके हाथ में taxable है अब मुद्धा यह निकल कह रहा है कि salary का मतलब क्या है salary same जो आपने अचारे के अंदर पड़ी basic plus में DA उटोए वाला प्लस में commission percentage based on turnover अब जो भी यह salary निकल के आ रही है ना इसका 12% निकाल लो फिर चेक करो उसने contribution कितना किया अगर वह 12 से उपर है तो employee के हाथ में taxable है अगर 12 तक है तो employee के हाथ में एक्जम्ट है मेरा अगला question यह निकल के आ रहा है अब जो मैंने salary बोली basic प्लस में DA उटोए वाला प्लस में commission percentage based on turnover जो यह salary मैंने बोली यह salary मैंने किस के लिए बोली कि माला क्या यह salary contribution के लिए है यह salary exemption के लिए contribution के लिए मैं contribution में भी basic salary का कर सकता हूं मैं basic plus DA total वाले का करूं मैं basic plus DA commission fixed वाला करूं मैं किसी भी salary का contribution करूं बट वो contribution उस salary के 12% से उपर नहीं होना चाहिए कि मैं कोशन यह निकल के आ रहा है कि employer employee के आरपीएफ में कि जितना मर्जी contribution करें किसी भी salary का करें बट exemption जो मिलेगी वह उस salary का 12% मिलेगी तो जो भी उसने बोला इतना contribution किया पहले वह निकाल दो कि जिस भी salary का किया वह निकाल फिर चेक करो वह contribution उस salary के 12% से compare कर रहा है नहीं कर रहा है कि अगर तुम्हारा contribution उस salary के 12% तक है तो वह exempt है अगर वह ज्यादा है तो taxable है तो प्लीज यह बाद ध्यान देना जो मैंने salary बोली है बेसिक प्रस में टीए उठोए प्रस में commission प्रसेंट इन वह salary contribution के लिए नहीं है वह exemption के लिए contribution मैं किसी भी salary का कर सकता हूं कि एक्जाम में question आ गया हूं एक्जाम में कोशन आ गया employer ने employee के आर पीएफ में contribution किया basic salary का बीस परसेंट कि तो बताओ कितने percent taxable होगा 99 परसेंट बच्चा आठ परसेंट निक्किया रहे है कि उसने बोला बीस किया बारा एक्जाम टकाता सर ने आठ टेक्सेबल है नालाय को आपने यह नहीं चक्किया वह बीस किया basic का एक्जामिशन मिलती है salary की स्वांसा था none of the above अब प्रोब्लम के बच्चे के दिवांगे वह डिफ्रेंस चल रहे हैं ना कि बीस किया बारा एक्जाम्ट है आठ टेक्सेबल बढ़ आप यह चेक करो बीस किया किसका एक्जामिशन है किसकी कि है हाँ अगर वह कहता है बीस किया salary का और salary वह वाली फिर मैं कहता आग्जाम्ट सेब्सक्राइब कि अगर बेसिक का उचैलरी के बारांके बराबर है तो सारा एक्जाम्ट है आपने कैसे कहा दिया 8% है तो मुद्धा ही निकल किया रहा है कि आपको यह धिए सान देने कि आपने कोंट्रिबुशन कितना किया और किसी भी सेलरी का किया यह मैटर नहीं करता है अग्सक्राइब लाइन में बात खतम करूंगा ची मेरे पीछे बोलो कि कितना ही कोंट्रिबुशन करे किसी भी salary का करे बट जो exemption मिलेगी उस salary का 12% मिलेगी किस salary का अब आप बताओ ना पीछे भोलते लोगे क्या किस salary मतलब basic plus में DA उटोए वाला plus में commission percent and on the base of turnover उस salary का 12% मिलेगी तो contribution किसका कर रहे हो it doesn't matter exemption किसकी मिलनी है matter यह करता है अच्छा आप सुनो ध्यान से ची अब हुआ क्या यह लोग बना हुआ था 2020 तक यह लोग चल रहा था कोई दिक्कत ने थी फिर जो बड़े बड़े employee है जिनकी salary बहुत ज़्यादा होती है कि उन्हों ने का यार मज़ेदार स्कीम है तो कि बारा परसेंट तक सारा एक्जम्ट है बारा सुपर्टक्सेबल है अब हुआ क्या बड़े-बड़े employees ने बोला आप मेरी salary थोड़ी सी कम कर दो employer को आप contribution भढ़ा दो एक परसन की salary एक करोड है क्या possible है 20-20 करोड वाले भी employee बैठे हैं एक साल में जो कमा रहे हैं इवन पचास करोड भी होगी जो Google के हाई those less है ख़ाり अब अगर मेरे salary है एक क्रोड परेनम है अब और एक क्रोड मेरी परेनम salary है उसका बारने कितना बंता है बारा लाक बारा लाक है तो मैंने उसको बोला मेरे करो मेरे salary नबबे लाक कर दो 가까 लाक से दिखाए गूशे क्यों कम कर दी के दिने काम नहीं कर रहा था हमारी मर्जी हमारी सेलरें कम कर रहे हैं अब तुम क्या करो 90 लाग दिखा दो और तुम कॉंट्रिविशन बढ़ा दो आर्पीएफ में बई जो तुमने 10 लाग कम किये एक तो दस लाग आर्पीएफ में कर दो और जो तुम्हारे बंते तुम वो कर तो अब अब उसने क्या किया एंप्लोयर ने आर्पीएफ में 20 लाग डाल दी है में ये भी कॉंट्रिविशन की ये güc क उसने भी कि अब बीस लाग मैंने भी किये ल्म पूरी निकल कोश्य निकल किया रहे है जैसे मानलो चलो हां पर आपका निकल चलो चौड़ो दिया ज therapists हm अब हुआ करते हैं दस लाग असी जाद अब सुनन द्यांस अब हुआ कै नहीं मैंने का दस लाग वे इस सैलरी कम करतो तो ऐसा करते हैं दस लाग मैं कॉंट्रिविशन करा हूं दस लाग तुम उदर से डाल तो अब दस दस लाग दोनों के डल गए तो गोवर्मेंट ने का चलो चेक करते हैं कॉंट्रिविशन कितना है तो एंपलोई के दस लाग वे टेक्सेबल बट एलिजिबल फो डिड़क्शन और बेसिक अगर पूरी लिया दुबारा से एड्ड नहीं करेंगे भिरं मन्य चुक्त चेक्ता एंपलोई तो ग्योवर्मेंट मे चेंग घया एंपलोई ने 10 लाघ नभी लकित कं बाराथ परसेंट होगा तो यार माल जो दस लाग-九 गोन्ट्रीविशन अब जो यह वह वो इतना ज्यादा था क्योंकि सेलरी के 12 परसेंट तक था बट बारा सुपर बनता ही नहीं था वो करवाता ही इतना थे जिसके सेलरी दो करोड है वो इस तरह से करवाएगा कि 12 तक ही बनेगा गुवर्मेंट को लागा दिमाग खराब कर रख्या पीएफ में कॉंट्रिबिश के बाद जोड़ोगे रिटाइर्मेंट के पाद सारे क्सम्ट है अब जो ये क्कॉंट्रिवीशन हुआ वह भी एक्सम्ट क्यूंकि 12 परसेंट तक है रिटाइर्मेंट पर बहुत होगा पांच साल अग्यरी जोब छोड़ देता है अब गवर्मेंट को लगयर बड़ी दिक है और गोड़मेंट नेका सुनों अब सुन ध्यांसे है कि कि एम्प्लोयर्ने मेरे बट पर आघया एम्प्लोयर ने एम्प्रोय के आर्पीएफ में जो कोंट्रिवीशन किया गगर वह कोंट्रिविशन उसकी सेलरी के बारा परसेंट से जाद है तो पहले भी टेक्सेबल था आज भी टेक्सेबल है उसमें कोई भी चेंज लेके नहीं आ रहे हैं यह वर्ड मैंने बहुत बड़ा बोल दिया एंप्लोयर ने एंप्लोयर के आरपीएफ में कॉंट्रिविशन किया अगर वो कॉंट्रिविशन उसकी सेलरी के बारा परसेंट से जाता है तो पहले भी टेक्सेबल था आज भी टेक्सेबल है उसमें कोई चेंज लेके नहीं आ रहे हैं बड़ अगर वो कॉंट्रिविशन उ साड़े साथ लाग की कि 12% contribution exempt but up to 750,000 अगर 12% बड़ वो साड़े साथ लाग से जदा है तो साड़े साथ लाग से उपर वाला contribution अब employee के हाथ में रेक से बले अब सोच के बोलते हैं मेरे एक्जामपल में employer ने contribution कितना किया था 10 लाख और बंदा कितना था 10 लाग असी हजार तो क्या वो लिमिट के अंदर था बट क्या वो साड़े साथ लाग से उपर था तो धाई लाख रुपे employee के हाथ में टेक से बले तो गोवर्मेंट अभी यह बा साथ लाग से उपर वाला हम employee के हाथ में टेक्सेबल कर देंगे वसे पत्यान तो देखो मैंने यहां पर क्या लिखा हूँ है अगर employer contribution अब टू 12 परसेंट ऑफ सेलरी है यह मोर देन 12 परसेंट ऑफ सेलरी है सबसे पहले मोर देन की बात करते हैं जितना contribution 12 परसेंट से साथ लक्स ज्यादा है तो एकसेस contribution क्या हो जाएक टेक्सेबल बसे बद्रान कोजी कि आपको मेरी बाद समझ में आती है वक्का वक्का कोई दिक्कत हो नहीं है तो एक बार मैं दुबारा से बोल रहा हूं देखो जो आपने SPF के अंदर पड़ा और जो RPF के अंदर पड़र दिक्कत नहीं है फिर up to 12% भी अब टेक्सेबल हो सकता है बड़ वो तब होगा अगर वह बारा परसेंट जो कॉंट्रिबिशन आ रहा है वह साड़े साथ लाग से जाता है अगर वह साड़े साथ लाग ता कि तुमने कोंट्रिबिशन किया फिर में कोई दिक्कत नहीं हो प मसते हैं कहना क्या चाहरे है कि इधर देखो ज्यांसे इसको लिख लो एक्जांपल को जो मैं दे रहा हूं क्योंकि आपको यह पीएफ का डाइगराम बनाने की रिक्वायरमेंट नहीं है क्योंकि मैंने वैसे टेबल फॉम मीं बनाया हुए है तो लेटी आपके यहां से आर पीएफ लिखो लिए एक नी दो नी तीन नी चार कोशन दूंगा है चलेगा है इसमें से मैं कितने कराऊं है चारों यहीं उमीद्थी मुझे आपसे है पेपर मैं दिया हूं कि देख लो अगर देदू है देदू है देदू है कि देदू हमारा क्या है कि टेक्स तो पास हो जाएगा है कि सा अच्छा दूंगा तब जा मैं सारे दूंगा कि मुझे नहीं कि पता लगे टेक्स में नभे बाकी में बारा दस पांच नहां कि आपको विश्वास लिए ना कम्री लों के अंदर नंबर ले सकता हूं क्या मुझे कम्री लों नहीं आता क्या मुझे सेक्योर्टी लों नहीं आता मैं पढ़ाता नहीं हूं बस जी आई जील खून खून में स्माया हुआ मेरे जीए जील क्या बात कर दिया आप ने जी एई जील तो मेरा फर्स्ट लव है लिख खूर यहां में बेसिक सेलरी बेसिक सेलरी है माल लो फाइव लैक परमंत छेन लाक रुपे परमंत परमंत साथ लाक रुपे परमंत आठ लाक रुपे परमंत परमंत दिये परमंत परमंत ट्वंटी थाउजन परमंत ट्वंटी फाइव थाउजन परमंत ट्वंटी पर्सेंट पुटोए आएटी परसेंट पुटोए चालिस परसेंट पुटोए और निल फॉर उटोए मैं यह उटोए वाला नहीं है कमीशन वन परसेंट ओफ टर्नोवर वन परसेंट ओफ टर्नोवर वन थाउजन पर मंत पॉइंट फाइब परसेंट ओफ टर्नोवर तर्नोवर आपको देवी है और एनम छे लाग यहां पर है मालो छे लाग यहां बारा लाग है ठीक है है अब लिखो एम्प्लोई कोंट्रिबूशन इन आर्पीएफ एम्प्लोई कोंट्रिबूशन जो है आर्पीएफ में तो है मालो छे लाख परेनम साथ लाख परेनम आठ लाख परेनम और यहां पर मालो है नो लाख परेनम ठीक है एम्प्लोईर कोंट्रिबूशन इन आर्पीएफ 15% of basic salary और यहां पर है फिर 15% of basic salary प्लस में डीए है है टोटल वाला यहां पर 20% of basic salary और यहां पर है फिर नाइन परसेंट ओफ नाइन परसेंट ओफ salary salary कौनसी basic प्लस में डीए उटोए प्लस में कमीशन परसेंटेज ठीक है नहीं बस अब हमें निकालने है कितना taxable होगा employer contribution लिखो यहां पर टेक्सिबिल्टी ओफ एंप्लोयर कोंट्रिविशन इन हैं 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 लोज यह चार कोश्चन हैं अब टीकरी पहला मैं करा रहा हूं और अब बता कौन से दो कराओं जौब बोलोगे अब हो सब्सक्राण फर्सट और फौर्ट करादू कि बोलो भई फर्स एन फौर्थ ज़सें कि एक बारल चलो अब फर्सत पर आओ जी इतह दो अनसे बैसिक सेल्री पांच पर मंत है तो बैसिक लेकिशेल रेगर पांस लाक परम्हाददर तो पूरे साल की निकालते हैं आजो यह सोलूशन तो 60 लाख अरवे साल की हो गई मैं 60 लाख पर साल की आहां कि अब दिये हमें लेना है यापे के 1 लाख बीज मांदिश्याद इंक यही हुट वाला है और यही टोटल वाला है कि इसमें सो परसेंट उटोए वाला है और सो परसेंट टोटल वाला है उसके वाद इसमें कमीशन वन परसेंट दो शें लग का तो छें हजार पर कमीशन है कि कमीशन आगई छहीं हजार पर ठीक है तो अपर फिर यहां पर employee contribution कुछ भी नहीं करेंगे क्योंकि बेसिक सेलरी आपने पूरी ले रखी है कि फिर एम्प्रोयर कॉंट्रिविशन की बात करो अब यहां पर आएगा मजा अब बात में को बताओ उसने कॉंट्रिविशन कितना किया जी बेसिक सेलरी का 15% अब यहां पर आओ जी अब बेसिक सेलरी का 15% अगर उसने किया है तो यहां लिख देता हूं नोट नंबर वन कि एम्प्लोयर कॉंट्रिविशन इन आर्पीएफ कि बेसिक सेलरी साट लाक है उसका 15% कितना आएगा नो लाक है को दिक्कत तो नहीं है कि यह इसने किया है और एक्जम्शन जो है एक्जम्शन जो है वो है 12% of salary अब 12% of salary मतलब कौन सी है बेसिक प्लस में डिये उटोय वाला प्लस में कमीशन परसेंटेज और वो अभी आपने उपर निकाल ली है तो यह हो गया आपका 60 61 लाक 26 जार तो 61 लाक 26,000 कि लो इसका बारा परसेंट तक एक्जम्ट है तो 61 लाक 26 जार का बारा परसेंट जो आएगा वाएगा साथ लाक 35,120 रुपे एक्जम्ट है पहले बताओ इसमें कोई दिक्का चाहिए वो दिक्का तो नहीं है चाहिए मैं दुबारा बोल रहा हूँ एम्प्लोयर ने कॉंट्रिविशन किया इतना वह मैंने यहां पे लिख दिया फिर उसने कारी अगर यह कॉंट्रिविशन उसक सेलरी के 12% तक है तो एक्जम्ट और 12% सफेट वह ए ज्यादा तो प्सक्रीविशन के इतना सेलरी का 12% जो है वह इतना आ रहे है तो क्या वह कॉंट्रिविशन इस सैलरी के 12% से एक्षय सो 흥 हैं जादा है कि तो एक्सेश कॉंट्रिविशन कितना हो गया है एक लाख 64860 पर यह आगया टेक्सेबल कि यह टेक्सेबल है तो एक लाख 64860 पर आप इसमें जोड़ दोगे इंट्रस्ट का भी कोई पॉइंट हमने किया नहीं है ठीक है तो यह मेरी ग्रोस सेलरी आजाएगी कि साथ लाख एक लाख बीस हजार शेह हजार एक चोंसट अट्सों से तो शिक्स्टी टू लैक नाइन्टी थाउजन एट एटी यह मेरी ग्रोस सेलरी है कि माइनस कर देंगे स्टेंडर्ड डिरेक्शन पर चार्शार रपे की तो यह मेरी आगई टेक्सेबल सेलरी शिक्स्टी टू लैक फॉर्टी थाउजन एट एटी यह मेरी टेक्सेबल सेलरी एच अब बताओ जी अब देखो आपने जो कॉंट्रिबूशन किया आपने यहां पे लिख लिया तो आपने किया बेसिक का पंदरा परसेंट तो नो लाक रप्या गया है अब गुबने About ने का अगर यह कण्टिबैसन इसugalरी का 12% तक है तो एक्जम्ट है अब 12% आ है खिकिoter हिं दान और इक्ष्कत नहीं है पक्ता पक्ता है एक बार कांसर चक्क कर लो आंसर टेक्सवण निकल क्या रहे है वो यह निकल क्या है कि अब कोई दिक्कत परशान यह तो बता दो जिए अब कोई दिक्कत तो निया ना पका पका लोक कर दूँ चलो अब कोशन नमर फोर के पर आओ उसमें चेक करो बेसिक सेलरी कितनी है बताओ कितनी पर मंत है आठ लाग तो पूरे साल कितनी होगी 96 लाग फिर डिये टोटल वाला जो है पच्चीस हजार पर मंत उटोई वाला इसमें है यह यह नहीं तो 25 जार पर मंत को मतना 3 लाग फिर प्लस में कमीशन छे हजार फिर प्लस में एंप्लोई कॉंट्रिबिशन वो तो आना ही नहीं ओल्रेडी एड़ है सर साड़े साथ लग तक एक्जम्ट नहीं करेंगे आंसर इस नो रनवीर वो तब एक्जम्ट होता है जब आपका बारा परसेंट तक हो बारा परसेंट से ऊपर जो है वो तो टेक्सेबल हो गई होगा ना शाड़े 7 लाग तक की लिमिट दबाती एक परसेंट तक लिए और परसेंट तक कोंट्रिबीशन ऊंठीक है तो यह कुंट्रिबिशन निकालता है अगर मैं टोटल इंकम बोलता फिर एक्टी सी माइनस कर द अब मुझे बताना एंप्लोयर ने कितना कॉंट्रिविशन किया है बताओ जी एंप्लोयर कॉंट्रिविशन इन आर्पीए बताओ कितना है उसका उसने बोला है नो परसेंट है सेलरी का अब सेलरी निकालनी पड़ेगी पहले तो तो पहले सेलरी निकाल लेते हैं चीए तो सेलरी है बेसिक कितनी है 96 लैक अब प्लस में डिये उटोए वह ही नहीं प्लस में कमीशन छे हजार तो 96 लैक कि 6,000 जो है यह आपकी सेलरी निकल के आ रही है कि हां तो बार लाग का पाइंट वाइंट वाइफ चेंज आरी तो का कि नहीं कि देख लो एक बार के लिट कर लो तो 96 और 6,000 तो 96 लैक 6,000 के मेरी सेलरी आगे अम मुझे बताओ इस सेलरी का कितने परसेंट उसने कॉंट्रिविशन किया है नो परसेंट तो उसने कॉंट्रिविशन जो किये है वह किया नो परसेंट तो यह सेलरी आ रही है कि अगए अन्यरा पूरी क्लास से कोशिधन पर्फशन बता उ यहां तक कोई तक क्विक्त तो नहीं है कि नो जो बश्रे सिर्फ लिखने में टाइम लगा रहे हैं समझने भी टाइम लगाहें बताओ यहां तक दिक्कत तो नहीं है आपने salary निकाल ही salary का 9% उसने contribution किया 9 परसेटा इतना है अब अब पुरी परस्म कोश्चन होच्छन है उसने सैल्डीका 9% किया तो क्या contribution 12 थक किया या 12 परसेंट से जाधा किया बता अंब का कौंट डीफिशन 12 परसेंट से ऊपर 12 थक है उसने कितना किया 10% Sully के बारा तक कि यह बट क्या ये 12% साड़े साथ लक से रादा यह नहीं है तो अब कि इस मेंने गाँ है ये तुमारा बारा परसinta Bada cooled लिए अगर ये 12 परसंट 7 longtemps लाक से उपर होगा तो टैक्सेबल है तो इसमें से एक्जम्शन कि साड़े साथ लाग है तो एक्सेस जो है कि एक लाख चोदा हजार पांसो चालिस रुपे याग्या टैक्सेबल अब इसको उपर ले जाओ कि पांसो चालिस अब ग्रोस सेलरी आ गए यार यह वन डबल जीरो टू जीरो फाइफ और सिरो माइनस टिफ्टी थाउजन की स्टेंडर डिरेक्शन तो नाइन्टी नाइन लेक सेवन्टी थाउजन फाइफ फोर्टी यह आपके टक्सेबल सेलरी आ रहे हैं अब बताओ जी कि कोई दिक्कत परशानी है कि देने जी पक्का पक्का अब भाई चलो अब सेकिंड ठड़ करो जी क्या चीज़ वर की नोट एक वर दुबारा यह को सिंबल जी बाता है पहले यह निकालो उसने कोंट्रिबिशन कितना किया उसने करी इस सेलरी का नो परसेंट किया कि अब 29 अब यह सेलरी का 9 इतना कोंट्रिविशन आ रहे हैं है तो यह बारा परसेंट तक तो गोर्न निकादा 12 मरेंट एक्रहेंम्ट और बारा परसेंट नहीं popped अगर वह साड़े साथ लाग से उपर है तो जो उसने कोंट्रिविशन किया क्या वह साड़े साथ लाग से कम है उपर है तो एक्सेस वला हम क्या करेंगे टेक्सेबल चाहे वह कॉंट्रिविशन 12 परसेंट तकी क्यों नो है तो अब सेकेंड थर्ड करो जी कि कि बाचित नहीं बाचित नहीं कि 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 सेकंड का थ्रोग गया है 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 हम बिलकुल कह सकते हो मिनक्षी है बिलकुल कह सकते हो 12 पर सेलरी और साड़े साथ नक्षी चैवर इस लेस्ट बिलकुल कह सकते हो बिलकुल सही कह रहे हो अब है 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 झाल झाल हो गड़ी? हम तीन नमबर हो गया 96 लाग 73 हजार सेकिंड में सबका अंसर लग लगा रहा क्या कर रहे हूं है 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 बोलबा है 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 एक दो जी जो फोरे आनुसरा लग लगा रहे हैं सर मेरा सही है ये लिख दो अच्छा चलो आपका सही क्या सबका लिख देता हूं पिजत्तर लाख पच्छेश जार पिजत्तर लाख ततावन हजार चार सो 76,93 थाउजन हां जी और बताओ जी चलो जी और बताओ 75,52,090 75,61,000 क्या बात है यार मैं तो कह रहा हूं आपको इतना बड़िया समझ में आ गया मेरे तो करवाने की जुड़ते नहीं आप चलो जी चलो यार मैं ही करवाता हूं यार मैं ही करवाता हूं गल्द यह हुई थी मुझसे माफ कर दो भगवान का वास्ता है मैंने आपको बोल दिया क्या आप करो इदर देखो द्यान सेब कोश्चन नमर एक बर सेकिंड पर आओ अब कोश्चन नमर सेकिंड पर आओ सेलरी कितने दिये जी छे लाक पर मंत तो पूरे साल की सेलरी हो गई बहततर लाक अ अब बेसिक सेलरी जो है वह आपकी हो गई 72 लाक तो इसमें को दिक्कत तो नहीं है डिये बताना डिये टोटल कितना दिया हूँए कि इसमा दिया हूँए 10 परसेंट नहीं कितने पर मंत है 15,000 पर मंत है तो एकला कस्सी जा कर दो अ कमीशन छे हजार एंप्लोई कॉंट्रिबूशन नहीं आएगा एंप्लोईर वाला हमें देखना है अब यहां पर देखते हैं जी एंप्लोईर कॉंट्रिबूशन कितना किया यहां लिखेता हूं कितना किया कि क्लीर है अच्छा अब एक जम्शन लिमिट अब टू कि ट्वेल परसेंट ऑफ सेलरी अब एकपर चेक करना उसने कीतना किया जी उसने किया है आपका 15 परसेंट बेस्टिक प्रसमें डिये टोटल वाला तो बेस्टिक सेलरी है उसकी 72 लाकि प्लस में डिये 85 और इसका 15 परसेंट ही आएगा 11 लाक्र 7 هजार पर उसक्या कोंट्रिविशन किया था 10 और वो किया 72 लाक्रhl प्लस में 1.8 इसका 15 परसेंट पर्फेल यहां तरको दिक्कत और सारे बच्चे आपको यहां तरको दिक्कत तो नहीं है अजय फिर एक जंशन कितने परसेंट है किसका अजय का मतलब बेसिक प्लस में दिये उटोए प्लस में कमिशन परसेंट एंडा बेस ओफ अब सुनों ध् 1720000.00 कि प्लस में डी ये उटोए वाला एक अलग कितने प्रसेंट आसी तो हितने प्रसेंट ऊता इसी हम ने कितने प्रसेंट उटोए वहला 40 तो 40% से तो यह हो गया अस्टी परसेंट चालिस परसेंट हैं अच्छा एटी परसेंट डैयार 40 कहां से आ ठीक है अब इता देखो यहां पर आपका डिये 72 लाख रुप ऑश्री एक लाक असी जार्पे का 40 परसेंट 72 जार्पे आ गया कि अच्छा सी परसेंट सोरी असी परसेंट अच्छाइब एक लाक ने च्वालीस जार है यह आ रहे है जी प्लस्वे कमीशन परसेंटेच चैनल अब बताओ टोटल कितना से 73 लाक पचास अब पहल में कोई विताओ यह सेलरी निकालने में कोई दिपकर इस सेलरीका 12 परसेंट तक एक्जम्ट है है तो आटे तो इस सेललरी का 12 निकालने लेते हैं तो यहां पे 8,82,000 कैसे निकाल लापने के 73,50,000 का 12 परसंट तो अब मैं को बता हूं जी क्या contribution इसके 12 परसंट तक है 12 से जादा है तो ज्यादा वला टैक्सेबल तो ज्यादा वला अगर हमें टैक्सेबल करना है तो 11,007,00 प्लस माइनस में 8,82,000 कितना आ गया दो लाख 25 यह हो गया टैक्सेबल पहले तो इसमें कोई दिक्कत हुआ हां जी एक बार बारा परसंट बाला दुबारा भाई उसने बोला सेलरी का 12 परसंट है अब सेलरी कौन सी बेसिक प्लस में डिये उटोए प्लस में कमीशन यह सेलरी आ गई तो गौर्ण में ने का इसका 12 परसंट तक अगर कोंट्रिबुशन किया होगा तो वह एक्जम्ट है बारा सुपर बाला टैक्सेबल है ठीक है आपने कोंट्रिबुशन किया इतना सेलरी का 12 आ रहा है इतना तो इतना तो टैक्सेबल करेंगे बोलो भई यह मैंसे माइनस करना नहीं आ रहा यह समझ नहीं आ रहा कि वह ज्यादा कुट्रिबुशन की है ना ना साड़े साथ लाग तक कि तो बारा परसंट तक की लिमीट है उसको भी छोड़ो भी वह सबसे पहला को यह निकालना बारा परसंट से उपर कितने कि वहीं 12 से उपर टैक्सेलिक है ना सबसे जाप किया होगा कि आपने कोट्रिबुशन कितना किया उसकी वारह किंवाstate का अ fpsवाला इसमें कोई देखके दो बताओ अब तो आप सुना। अब बारा परसंटक से कितना आ रहे कि 8ktionilonf किया ये 12 परसेंट तक है या नहीं है बट क्या ये कॉंट्रिबीशन भी साढ़े साथ लाग से उपर है नहीं है तो यह भी टैक्सिबल करना पड़ेगा कि अभी अभी जो आपने दो लाग 25 जार पर टैक्सिबल किया यह तो 12 से उपर वाला किया ना है कि है जो आपने भी टैक्सिबल किया वह कितना अब किया यह 16 फॉम तो बारा परसेंट तक तक अभी बचा है तो गौर्टमेंट निगा था बारा परसेंट भी एक्जम्ट तब करेंगे अगर वह साढ़े साथ लाग तक है कि तो बाना परसेंट तक जो आपने कोंट्रिबूशन निकल रहे रहे वह आट लग भी असी जार है तो यह कॉंट्रिबीशन के दो टुकुडे होंगे इसमें साड़े साथ लग एक्जम्ट है और साड़े साथ लग सुपर वाला जो है आट लग भी 80,000 माइनस में 7.5 लाइक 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 32,000 पर यह है यह अलग से टेक्सेबल होगा क्योंकि बारा पर्षेंट तक है कि इदर सुनो ध्यान से ऐसे लगए प्रण क्या चल रहा क्लास में कि एक बात में को बताओ आप मेरे सिंबल सा कोश्चन है कि आपने किसी को 11,7,000 पर दिये तो गोर्मेंट ने का अगर यह तुमने जो पैसे दी है अगर यह उसकी सेलरी के 12% से जादा है तो वो उसके हाथ में टेक्सेबल है आपने दिये इतने और सेलरी का 12% आ रहा है इतना तो क्या इस से उपर वाले टेक्सेबल करोगे नहीं करोगे यह वो आ गया अब यह टेक्सेबल कर दी अब आपके हाथ में कितने बचे आठ लाग 80,000 बचे ना है हाँ यह ना तो बोल दो आठ यह इसको सोचने में टाइम लग रहा है कि भाई सिंबल जी बात यह निकल क्या रही है 11,007,000 पर अपने कोंट्रिविशन किया तो गोर्मेंट ने का उसकी सेलरी का 12% जो है वो एक्जम्ट कर देंगे 12% आ रहा है इतना तो इस के ओपर वाला टेक्सेबल है तो आपने यह टेक्सेबल कर दिया इसमें कोई दिक्कत नहीं है फिर गोर्मेंट ने का अब तेरे बस कितना बच गया मैं करें 12% तो गोर्मेंट ने का देख 12% टक एक्जम्ट है बढ़ अगर यह 12% साड़े साथ लाग से उपर है तो यह भी अभी जो आपने टेक्सेबल किया यह वाला वो तो 12% से उपर वाला हिस्सा किया 12% तो अभी बचा हुए है तो 12% कितना बचा आट लाग ब्यासी जा अब गोर्मेंट ने का देख जब यह साड़े साथ लाग की लिमिट नहीं थी ना यह एक्जम्ट था बट अब बारा पर पर भी 7 samples कि लिमिट आ चुकी है मैं अब अगर 12% पर भी 7 Boss की लिमिट है तो 7 Μट ए उसके उपर वाला टेक्सेबल एक लाग पातीजार वालों तोलिए लाग थी था प्लस मैं 2,25 लाग टोट्र प्रोब्लम के आप साथ लाग से उपर निकालोगे तो बात सही है प्रोब्लम के कोश्चन आपके में बात करूंगा सब्यक्टीव की तो काटा मर जाएगा अरे नालाइक सब्यक्टीव नहीं है आगे राके तो पेपर किसी को बताओगे आप यह थोड़ा बताओगे यह सब्सक्राइब अगर आप यह सब्सक्राइब नीकल ना थे रहा हूं अपने आपने सिधा कर दिया आंसर तो सेमी आएगा आपने क्या किया आपने का सर 117000 है तो साढ़े साथ लग से उपर जोया वो ट्रेक्से बांसर तो सही निकल गया अबर आगर आप किसी को बताओग कि आप यह 357 taxable क्या साया अगर आप बोलोगे साड़े साथ लग से उपर वो बोले गलत कि मैं बहुत सबसे पहला बारा परसेंट से उपर निकालो वो टैक्सेबल है कि फिर व्र मेंद नेगा अब जो बाना परसेंट बचा तो साड़े साथ लग की मिट्ना बारा से hog और नी यह बारा संथा वाले में तो गोर्मेंट ने का जो तुम्हरा बारा परसेंट Packard उसमें तुम साड़े साथ लंग कों डिवाइंड करो अब साड़े साथ लग कर दो य कलरी आ रही है आपकी 72 राख प्लस में 180,000 प्लस में 6,000 प्लस में 3,57,000 तो 77,043,000 और इसमें से 50,000 रपी कि आप स्टेंडर्ड डिरेक्शन अगर माइनस कर दोगे तो 76,93,000 यह आंसर निकल के आएगा ठीकरी किसका आंसर सही थाए एक दो तीन चार पांच छे बच्चे के राउंट फिर चलो अब बहुत बढ़ी आज फैरेकोट जिनका लाइट में सही था क्या बात है जबर्दस अचा सही था बड़ तरीका गलत था चलो आप तो बच जाओगे पेपर यह जिनके सब्यक्तिव हैं तो उनके उपर काटा बच जाएगा आंसर सही क्यों नहीं हूं कि अधि कि आप दो शिर्याद नहीं कर रखते हूं डैने जी कि मुझे में तो आंसर से मतलब है भाई साब आंसर सही आना चाहिए बस बट बात एंसर की नहीं है ना बात फिर क्या होगा कि आपके दिमाग में कुंसेप्ट ही सेट हो जाएगा कि फिर आप प्रफेशनल में कोई पूछेगा आप से एक्जिक्यूटी वाला बच्चा तो भी आप उसको वह बता उसको भी अपने गलत बता दिया आप इतने बच्चों गलत बताओगे आप कोई नहीं पता कि पिपर बताओ तो सही ना अपने लिए समुझ लेए शाधर्यसाथ लाक्स उपर वाला बड़ जब भी किसी को बताओगे तो ऐससे नहीं बता ओद साधर्यसाथ लाकस उपर है है एंग जी एंग एक्सेंवलल लेट है क्या प्रोप्रोलम आरी बताओ नाई-निक बारा प्रसंट चे उपर यह वह तो टेक्सेल से प 경प है आप गूस्वर्मेंट ने का आप 12 बचा अब उसए 7 ला क़े लिमिट लेनी ना वह 12 परसंट तक वाले में ले लिए और 12 परसंट कितने 8,82,000 तो उसमें जो 7.500,000 है वो तो एक्जम्ट है साड़े साथ लक से उपर वाला एक लग 32,000 पर टक्सेवल है करने जी, लोक कर दें इसको चलो अब कोशन कोंसा रहां गया थार कॉशन नम्र 3 पर cog बिल्कुल बौल सकते हो?, कैट नहीं है बिल्कुल बोल सकते हो,चलो जी अब क्वेश्चन कोश्चनन मर्थ पर आऊ दिव सिनकोश्चन मर्थ एक्ए कोश नमर थार्ड में बेसिक सेलरी है साथ लाक चलो कराओ मेरे कुछ को कराओ फड़ावट से लिए बेसिक सेलरी पूरे साल में कितनी बन गी कितनी हो गई 84 लैक कि इसका डी ये बताओ टोटल वाला कितने हैं कि नहीं परमंत कितना दिया हुआ है बीज़ार हां दो लग चालेश और कमीशन कि न्यूigs ओपिक्स वालीय्ई ना तो कितनी है 12 000 यह में अप एम्प्रोई कौंट्रिबुशन वह आयेगा नहीं में में कि एम्पो कौंट्रिबुशन देखते हैं अब यहां पर हैं एम्प्रोई नी कितना कौंट्रिबुशन किया बताना कितने परसेंट कितने परसेंट 20 किसका है बेसिक सेलरी का तो 84 लेक का 20 परसेंट तो 16,80,000 पर इसने कॉंट्रिबुशन किया अब एक्जम्शन मिलनी है हमें 12 परसेंट ओव सेलरी की अब 12 परसेंट सेलरी की तो सेलरी निकालती है सेलरी है बेसिक सेलरी वो है 84 लेक प्लस में डिये उटोए कितने परसेंट दिया हुआ है 40 परसेंट तो 96,000 का डिये उटोए प्लस में कमीशन नहीं आएगी क्योंकि टर्नोवर वाली नहीं है यह हो गया 84,096,000 के यह सेलरी आगे अब इस सेलरी का 12 परसेंट कि कितना आएगा 10,19,520 कि अब पहले में को बिताओ क्या कोंट्रिविशन बारा परसेंट तक है यह बारा से उपर है बारा से उपर है कितना बारा से उपर है छे लाख शाठ हजार चार सो श्री तो यह तो हो गया टेक्सेवर अच्छा अब यह जो मैंने टेक्सेवल किया तो क्या यह बारा से उपर वाला किया अब बारा तक वाला कितना है कि 10,19,520 यह बारा तक है अभी जो आपने टेक्सेवल किया वह तो आपने यह डिफरेंस निकाले तो बारा से उपर वाले ने क्योंकि बारा तक यह है अपने दिमार्ग में एक इमेज लेके चलो कन्फ्यूजन की दिक्कत नहीं है आप थोड़ा से अपने माइंड को बोलो होगे कि सब्सक्राइब के हर कोश्चन आपको हर कोश्चन में कुछ नहीं देखने को मिलेगा या तो सोड़ी दो कि परिमान नों पचास नंबर के कितने नंबर लेगा कि 20-25 पूर जिंदी लगए लगए पास कभी होंगे ही है और इपन नए स्लिबस में तो इन्होंने इं इंकम टैक्स होगा न्यूज स्लिबस में बच्चा को इंकम रेखना ही पड़ेगा उसके ना पास हो इंपाइगा लगा रहे है पुर जिंदगी अच्छा बारा परसेंट तक वाला भी देखते हैं अब बारा परसेंट तक वाला जो बच्चा है यह वाला यह दस लाख 19,520 तो गौर्मेंट ने का यह एक्जम्ट है दो लाख 79,520 यह टेक्सेबल अब यह टेक्सेबल प्लस में यह टेक्सेबल तो 660480 प्लस में 269520 तो 9,30,000 पे एंप्लोयर कॉंट्रिबिशन टेक्सेबल हो गया जी तो यह 660480 तो वह और 269520 यह तो ग्रोस सेलरी अब बताओ कितनी आ गए कि 95,00,82 उसमें से 50,000 माइनस कर दो है कि 95,00, 32,000 यह आंसर निकल जा रहे है कि कुछ भी नहीं है कि बसे एक पॉइंट दिमाग में सेट करने वाली बात है बाकी कुछ भी नहीं है कि इसमें डिये उटोए वाला लिया न क्योंकि डिये हमारा टोटल वाला कितने है 2,40,000 उसका 40 परसेंट उटोए वाला है तो 2,40 का 40 हो गया 96 अब बतावरी कोई दिक्कत को दिक्कत तो नहीं है एटीसी इसमें से माइनस नहीं करेंगे ना अगर मैं टेक्सेवल इंकम बोलता तो आप कुछ नहीं करतें टेक्सेवल इंकम निकाल लो यह लो इसमें से एटीसी का देड़़लाख माइनस कर लो क्योंकि एक सी में लाक से ऊपर तो मिल नहीं सकते अब एप्लोई ने कॉंट्रिबूँशन कितना की है कितना किया एंप्लोई नहीं एंप्लोई है और अट लक यहे ना तो आलाउड जी अछिंशन एपर तो वह इंसकता तो उसमें स 20,000 में से अगर देड़ लाग हटा दोगे तो 93,82,000 आपकी टेक्सेवल इंकम आ गई यह है बस एट्टी सी कि देने जी कुनाल कह रहा है सर 16,80,000 माईने साढ़े साथ डारेक्ट कर सकते हैं मैं इसके लिए लाइबल नियू आंसर आपका निकल के आ जाएगा बट मैं बिल्कुल भी नहीं कह रहा कि आपने ऐसा करना करें आप कल कह दो कि विवेक सर ने का था आंसर इस नो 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 मैंने इसा ना समझाया है ना मैने काय को देने जी लोग कर दो इसको बगगबगब मैं एक कोशन दे रहा हूं अब वो सारे बचे खुद ही करेंगे क्योंकि यह सारे मैंने कराए है मिरकुल नगर आपने की हैं ठीक है ना मिरको तब लगई का जब सब के आंसर सही आएंगे जिए तो मैं लास्ट कोशन दे रहा हूं कोशिश्च करना सभी करने किसकोच करते हैं कि एसी की कंवें च назв है ओर एक कि एटी का तो क्रॉक्स है एक कि यहीं है न वसकि जो अमिलागी distribution किया होगा उसको बात में माइनेस करतेंगे बट मैनेस करेंगे देड़लाग तक तुकि देड़लाग से उपर 80 माइनस होई नहीं सकता अब उसने इसे और चीए 8 लाग और मैनस कितना अब कोश्चन लिखो जी चलो दो कोश्चन लिख लो यार बटे लास्ट है क्योंकि इसमें सारे पैंट्स कवर हो जाएंगे बेसिक कोश्चन वसरी बेसिक सेलरी दिमाग में गूम रहे हैं बेसिक सेलरी आपकी चार लग को परेनम चीघा है डिये अगे टैन थाउजन पर मंत अरे यार पुल कितना लाइक हो किया तुम बच्चा कह रहें लास्ट में तो आपने एटी सी माइनस नहीं किया था मैंने हर कोश्चन में मांगा क्या है इस वह तो बच्चे ने कहा साथ एटी सी का क्या होगा तो मैंने माइनस करके दिखा दिया कि अगर माइनस करोगे तो टोटल इंकम निकल के आएगी तो जब टेक्सेवल सेलरी मांगनी है अभी तो मैंने बोला कोशन यहीं पर खतम कर दो अगर टोटल इंकम मांगेगा तो कोशन में टीसी हटा तो अब पिस्टे वाले कोशन में चेक करो मैंने हर कोशन में आपसे मांगा क्या है मेरे को बार बार दिखाना पड़ता है यह को अब यह दर्जार चारजार परमंथ उटोए वाल है कि कमीशन बच्चा कह रहा है भी तो इंट्रस्ट की बात भी करनी है तभी तो मोहल बना रहा हूं कि कमीशन है पांसो रुपे परमंथ को एंप्लोई कोंट्रिबिशन को इन आर्पिया मालो पांच लग परेनम एंप्लोईर कोंट्रिबिशन इन आर्पियाफ वो है मालो कि 14 परसेंट कि और बेसिक सेल्री कि चोड़ा परसेंट और बेसिक सेल्री ठीक है आपको टेक्सेबल कि सेलरी बतानी है कि अब इतने करो मैं दूसरा कोशन लिखता हूं अब अब बेसिक सेल्री है अब पांस लाक परेनम एंपलोयर को टो इसे ने आरपियाफ पांस लाक परेनम साड़े बारा परसंट साड़े बारा परसंट साड़े बारा परसंट साड़े बारा परसंट हाँ जी फिर सब के अलग अलग अंसर आ रहे हैं पता नहीं क्या कर रहे हूं अच चैनलो उस अच चैनलो कि चलो कि इधर देखो देहां से यार इधर देखो बेसिक सेलरी चार लग पर एनम लिखिये मैंने और एनम के बेस्पर किया है पर मन्त आएगा चलो इसमें इस पर मैंने पर एनम लिख दिया तो यह तो बच्चों वाला कोशन उसके बाब जुद भी आपके इतने अंसर आ रहे हैं ना लाएक और अगर पर मंत लिख देता आप उचेड़ यहां से मैं तो देखिया पर एनम में तो कुछ बचा यह नहीं है पर एनम बचाई किया नालायक उसके बावजित पता नहीं क्या क्या अंसर निकालते हैं इतने सारे बच्चे नालाइक नहीं के इतर देखो यहां से चलों पर से करके दिखा देता हूं बेसिक सेलरी चारलाग है तो दसदर पर मंत है तो चारलाग तो बेसिक सेलरी है कि दिए आ गया एक लाग बीस जार ठीक है कमीशन पांसो पर मंत है छे हजार पे एंपलोई वाले का कुछ हमें करना नहीं है वह आप थोड़ा सा यह तो देख लेते सेलरी चारलाग के कॉंट्रिविशन पांस लाग कर रखा है है तो वह तो पोसीवल ही नहीं है कि जेम में चारलाग खा रहे हैं उसके कि कॉंट्रिविशन कर रहा है पांच लाग बच्चा कर इतना नियम देखते हैं लिख दिया लिख दिया हमें लगा एक लाग वो और खुद दे रहोगा कि आपको सकंब बताते तो सही कुछ अजीव लग रहा है सर कोश्चन में बचकर हमें लगी नहीं रहाता हमें लगा चल लए हमें लिखता सर्ट जो दिदे तो मान लेतियां इतने इत्से बच्चे हैं क्या हो गया चार लग जेम में पांच लाग कोंट्रिबुट कर दिना खाएक कहेंगे हद होई भी तुम्हारी इदर देखो ध्यान से जी अब एक अब एम्प्लोई कॉंट्रीमेंट चला वह तो वैसे भी कोई टीटमेंट करना नहीं ता शुकर है अच्छाएं म्प्लोईर कॉंट्रीविशन पर्सेंट बेसिक सेलरी अब बेसिक चार लाक है अब एंप्लोयर ने कॉंट्रिविशन किया चार लाग का चोदां परसेंट कितना आएगा 56 अब अलाउड जो है जो एक्जंशन है बारा परसेंट अब चार लाग तो यह सेलरी है डिये उटोए वाला कितना है अड़तालीस जार यह ना कमीशन में लेना नहीं इसका बारा कितना आएगा चार लाग तालिस जागा बारा परसेंट आएगा 53,760 तो बैलेंस क्या आ गया बैलेंस आ गया दो हजार दो सो चालिस रुपे यह हो जाएगा टेक्सेबल अब गलती से यह मत कह देना कि साड़े साथ लाग तक है तो एक्जंट है कि सर्फ मैं द्वारा बोलें साड़े सात लाग तक की निमिट बारा परसेंट टक में है इतना कॉंट्रिवेशन तो 12 से उपर वाला तो deutsche strikes taxable यह जितना मर्जी ओंग जो शाड़े साथ लाग की लिमिट पकड़के चल रहे थे तो गरत कर सकते हैं कि यहां साड़े साथ लाग की लिमिट लगी नहीं रही है कि क्यों के बचों के दिमांग अब बताओ ग्रोस सेलरी कितना रहे हैं पांच लाख अठाइस जार उसमें से पचास जर माइनस कर दोगे तो फॉर सेवन एट टू फॉर जीरो चलो यह आंसर आप इसके अंदर भाई सब इतने सारे अंसर निकाल रखे हैं कि इसके बच्चों वाला कोश्ण दा लिए उसके बाद या पांट पांच चेश्य आंसर मैं देख रहा हूं पता नहीं क्या कर रखें अपने चलो इसका आंसर जो है वह यह निकल कि आ ठीक है अब अगला कोश्ण करो पर मंथ के हिसाब से इगे वह ने पर मंथ कर दिया सेलरी परमंथ के कोडिंग अगला कर लो आप उसके अंदर मैंने परमंथ कर दिया यह लोग कुछ लिए नहीं दिया हुआ कमिशन नहीं दिया हुआ सिर्फ बेसिक सेलरी दिया और कॉंट्रिबूशन दिया है कर दिया है कर दिया है कि फिफ्टी नाइन लेक एटी थाउजन है यह आ रहा है कि चलो शुकर है सब कई सेम आ रहा है बताने एक बार बेसिक सेलरी कितनी है पांस लाख परमंथ है तो पूरे साल में कितनी हो गई कि इंप्ट्रश नियुक्त करेंगे एंप्लवे इंप्लोर कॉंट्रिबीशन एक बार चेक करेंगे एंप्लोयर ने कोंट्रिविशन इस साड़ेबाना परसेंट और सेलरी तो कितना आ रहा है साड़े साथ लाग तो ये तो एक्जम गाया सारा लिए इसला दो ना अओधे थे इसलाद कि है यह है यह त्यां से लोगा क्योंकि यैं बारा फरसंट से जादा will punch ठीक है तो एक्जम जो है वह है बारा परसंट तो वह है साथ साथ लाख बीस हजार तो तीस हजार पे यह हमें करना पड़ेगा टैक्स आघारी सो तीस आरप टैक्स अबला है तो साथ लाख टीस अजार माइनस में पचास हजार तो या गया 59,080,000 या आपकी टैक्सलिया बताओ क्या कोश्चन था कि अब बदाओ जो कोई दिक्कत तो नहीं है तो आपको साड़े साथ लाग की लिमिट बस यह बाद ध्यान देना साड़े साथ लाग की लिमिट हमेशा 12 टक वाले में अप्लिकेबल है अगर कॉंट्रिबिशन 12 पर से ज्यादा है तो वह एक्सेस कॉंट्रिबिशन जो होगा को हमें टेक्सेबल करना पड़ा है कि आब यह ऑगर यह अब जाके हमारा खतम हो गया की अगर एंपगोएर ने आरपेय में कोंट्रिबिशन किया तो उसका ट्रीटमेंट क्या होगा सक्इन कि इस इंपले है Works एंप्लोई ने कॉंट्रिबुशन किया और पिएट में टेक्सेबल एन एलिजिबल फो डिक्षन अंडर सेशन एटी सी वह तो सेम एस्पीफ अब जब एंप्लोईर ने कॉंट्रिबुशन किया सारे बच्चे ध्यान दें रटने वाले बच्चे खास तोर पर ध्यान दें कि जो एंप्लोईर ने कॉंट्रिबुशन किया सबसे पहले आपका एक काम है जब यह कोशन बनेगा वैस्तों बने गई जितना कॉंट्रिबुशन किया पहले वह निकाल के लिख लो वो तो निकाल लोगे परसेंटेज दियोगी यह अमाउंट दिया होगा कुछ भी दिया होगा लिख लो एंप्लोईर ने इतना कॉंट्रिबुशन किया यहां पर फिर वो सेलरी निकालो जो एक्जम्शन के लिए चाहिए बेसिक प्रसमें डिये उटोए प्रसमें कमिशन व फिर इन दोनों को देखो। About 34 कि ऐसी देखना है फिर क्या देखना है कि आसकी कर दोकी कुशेने नीचे वाले कौंड्रिबुशन से ज्यादा है यह कम है अगर वो ज्यादे हैं तो मत्त 20 प्रसंट से उपर किया। तो वो difference तो पहले taxable कर दो, यह taxable हो गया, यह तो कर दिया 12 से उपर वाला, अब बचा 12 वाला, अब 12 से बात करो, क्योंकि 12 वाले निकाला होए है न, अब 12 वाले से बात करो, कि तू बता, तू 7.5 लाक तक है या 7.5 लाक से उपर, कि अब अगर 12% कहता है कि मैं तो शाड़े-साथ लाग तक हूं तो छोड़ दो इसको यह डिफ्रेंस टेक्सेबल है और अगर यह 12% कहता है कि मैं साड़े-साथ लाग से ज़्यादा हूं तो फिर इसका एक्सेस पॉर्शन यह और प्रसमें वह डिफरेंस इन दोनों को चारे concept आच चुकी हैं बट आपको दो मेरे last में steps बताएं यह steps हमेशा ध्यान देना जतना contribution किया होगा पहले वह लिख लो फिर salary का 12% निखाल के वह लिख लो फिर उपर वाले को देखो अगर उपर वाला ज्यादा है नीचे वाले से तो access taxable हो गया यह हो गया 12% से उपर फिर हो गया employer का ची अच्छा अगला step आ रहा है इंट्रस्ट अब इंट्रस्ट का मुद्दा ही निकल क्या रहा है एक बात में को बताओ अब अभी तक हमने क्या किया जैसे मान लो अभी आर्पीएफ है कि इस आर्पीएफ में employee ने भी contribution किया होगा employer ने भी किया होगा तो employee के contribution प बात करते हैं employee के contribution के interest कि कि आज से दो साल पहले लोग बिल्कुल सिंबल था कि उसमें लिखावा था कि interest अगर साड़े 9% तक होगा तो इंट्रस्ट एक्जम्ट है और अगर इंट्रस्ट साड़े 9% से जाता है तो इंट्रस्ट एक्सेबल है चाहे वह employer का हो चाहे वह employee का हो दोनों के contribution पे अगर इंट्रस्ट साड़े 9% तक आ रहे तो एक्जम्ट है साड़े 9 से उपर है टेक्सेबल है इसका मतलब क्या है कि इसका मतलब यह है जैसे मान लो employer और employee इन्हों ने एक एक लाख रुपे contribution किया पर फिर क्या किया इस एक लाख को आगे invest कर दिया इस एक लाख को आगे invest कर दिया अब उस investment पर return आ रही है 10% की 10% की तो गॉर्म बोलती ती 0.5 taxable, 0.5 taxable, इस एक लाग का 0.5 यह टेक्सेबल इस एक लाग का 0.5 यह टेक्सेबल इतना सिंपल लो था बिल्कुल गिला हुआ अब अब गॉर्मेंट ने का सुनो कि अब कोवर्मेंट ने का जी जो employee के contribution पे interest आ रहा है अगर वह 9.5 परसंट तक है तो एक्जम्ट है 9.5 से उपर टेक्सेबल है अगर वह इंट्रस्ट साड़े नौ परसंट तक है तो एग्जम्ट है शाड़े नौ परसंट से उपर तो वह टेक्सेबल है बट साड़े 9% से उपर वाला इंट्रस्ट पहले भी टेक्सेबल था आज भी टेक्सेबल है साड़े 9% से उपर आने वाला इंट्रस्ट पहले भी टेक्सेबल था आज भी टेक्सेबल है बट साले 95% तक इंट्रस्ट हम एक जम्द तब करेंगे अगर एंपलोई का कॉन्ट्रिबीशन 2 लाग तक है ठाश्य को एडि मैं एमपलोई का कॉन्ट्रिबीशन अगर धाय जादा है तो एक्सेस कोंट्रिबीशन पे आने वाला इंट्रस्ट टेक्सेबल कर दिया लेगा चाहे वो साड़े 9 परसेंट तक क्यों लाओ एक्जामपल के लिए एक्जामपल के लिए जैसे मान लो एम्पलोई ने अपने आर्पीएफ में कॉंट्रिबुशन किया मैं दो तिन केस्ट बना लेता हूं एंप्लोई ने कॉंट्रिबिशन किया 2 लाक एंप्लोई ने कॉंट्रिबिशन किया मानलो 2 लाक और एंप्लोई ने कॉंट्रिबिशन किया मानलो 3.5 लाक ठीक है पहले बात करते हैं अच्छा इंट्रस्ट तुम पहले इंट्रस्ट कितना रहे हैं इस पें इंट्रस्ट आ रह है मालो यहां पे 10% अब और इस पे इंटरस्ट हा रहा है मानलो 8% कि पहले बात करते हैं old लोग की ओल्डॉड ओलो में क्या था गुराने लोग में क्या था ये सारा एकजंट के इसमें दो टुगडे उते थे 9.5 अलग-5 अलग और ये सारा का सारा एकजंट था इसमें कोई द फिरम क्या करते थे इसका 2.5 निकालते थे वह taxable कर देते थे अब new में आ जाओं अब अब लेटेस्ट लोग क्या कहते है कि यह साढ़े नौ परसेंट तक एक्जम्ट है साढ़े नौ से उपर taxable है साढ़े नौ परसेंट तक एक्जम्ट है अगर contribution भी डाही लाग तक हो यह 2,00,000,000 है इंट्रस्ट 8% है तो सिंबल सी बात है आज भी एक्जम्ट है क्योंकि दोनों कंडिशन सेटिस्फाइड है दो कंडिशन है पहली कंडिशन कोंट्रिबिशन डाही लाग तक होना चाहिए दूसरी कंडिशन इंट्रस्ट भी साढ़े नौ परसेंट तक होना चाह पहलें भी ट्यक्सेबल था आज भी ट्कतों इसमों कोई Anita अब अगले में अब इंट्रस्ट 8% है पहले क्या था एक जम्ट पहले क्या था एक्जम्ट अर गोर्मेंट कहे हैं कि दो कंडिशन है पहली कंडिशन इंट्रेस्ट साडे वो तो है दूसरी condition तेरा contribution भी डाई लग तक होना चाहिए क्या वो है या condition break हो गई तो इसके दो टुकडे करेंगे अब डाई लग करेंगे एक लाग करेंगे एक लाग का आठ परसेंट यह एक्जम्ट है इसका अब यह जो जितना भी आएगा अगर वो गई लाग से उपर होगा तो एक्सेस कोंट्रिबिशन का इंट्रस्ट टेक्सेबल हो जाएगा चाहे वो सड़ेनों परसेंट तक ही क्यों लाओ कि यहां था कोई दिक्कत तो नहीं अच्छा अब मालनों अगर कोंट्रिबिशन एंप्लोई का है और पीएफ में चार लाग गलती करने करें त्यार हो जाओ और इंट्रस्ट जो आ रहा है वह 11 परसेंट आ रहा है अब बताओ क्या करूं बताओ जी क्या करूं पहले बताओ साडे नौ पर्सेंट से उपर वाला टेक्सेबल नहीं था अवाज नहीं आती नहीं तो दिक्कत गती है क्या आज भी है तो पहले वह क्लेस खतम करो कि सबसे पहले क्या क्रों ग्यारा परसेंट के दो टुकडे बनाओ एक तो 9.5 परसेंट और एक 1.5 परसेंट तो सबसे पहले 4 लग का तो 1.5 परसेंट यह जो आएगा यह हो गया टेक्सेबल इसमें कोई दिखकत तो नहीं है कुंकि पहले सेम यह था ही ना ना यह तो पहले भी था कि डेढ़े परसेंट जो साड़े-नों से उपड़ है वह तो सारे कॉंट्रिबूशन का टेक्सेबल हो कि क्योंकि वह इंट्रस्ट तो साड़े-णों से उपड़ है अचा अब बच गया साड़े-दो अब गोर्मेंट तो यह बता दे तेरा कोंट्रिबुशन कितना है मैंने का 4 लाख तो तो थीक है धाई लाख एक्जम्ट है डेड़ लाख का यह इंट्रस्ट साढ़े-9 परसेंट यह भी टेक्सेबल होगा कि वह कॉंट्रिबुशन धाई लाख तक है डाई लाख से उपर है सेम जैसे हमने अभी नहीं किया आरपिएफ वाले केस में बारा परसेंट से उपर वाले तो सारा टेक्सेबल है बारा तक वाले में साड़े साथ लाख की लिमिट है यहां भी सेमी हो रहे हैं यहां भी गवर हो वह यहूं कि यह अच्छी रहां एंपलोई की कॉंट्रिबिशान कि employer के कॉंट्रिपीशन पैंकर इंट्रेस्ट आएगा उसकी बात नहीं करना है उब प्वंपे pasta to buy क्या ज्ण करना क्रदे के सारे पचे द्यान देजी यंप Deutsch के सारेज द्यान देजीं एंपलोई के कुंट्रीविशन पर जो इंट्रास्ट आएगा उसका एंपलोई के हाथ में ट्रीट्मेंट क्या होगा अब पढ़ हमें पर अब गोवर्मेंट के यह contribution 31 मार्च 21 तक पुराना लो इंट्रेस्ट साड़ेनों परसेंट तक था एक्जम्ट साड़ेनों सुपर टेक्सेबल अब यह लोग खतम हो चुका है अब आजो विद इफेक्टों फर्स्ट एपरेल ट्वंटीवन नहीं लो से अब कोर्मेंट कह रही है ध्यान से बढ़ना मैंने क्या लिख्या है इफ कोंट्रिविशन अप्टू डाई लाग एंड इंट्रेस्ट अप्टू 9.5 तो एक्जम्ट है नहीं यह बास समझें दो कंडिशन है पहली कंडिशन तुम्हारा कोंट्रिविशन डाई लाग तक हो और इंट्रेस्ट भी साड़ेनों परसेंट त तक है मैं तो फिरो एक्सेस कोंगिशन का इंट्रेस्ट हो जाएगा चाहे वह 9.5 परसेंट तक ही क्यों ना हो और फिर अगर इंट्रेस्ट साड़े नो परसेंट से ज्यादा है तो तो एक्सेस इंट्रेस्ट पहले भी टेक्सेबल था आज भी टेक्सेबल उसमें कोई भी चेंज लिए यह है लो कि आपको मेरी बात पड़े पड़ रही है पकापका अऊसके मैं को देता हूं लिख को यहां पर do कि sulfur intentar आपके सियाउ क्लेश रहे निग शिफिक्त न होए टो एम्प्रयोएर वाळे केस्स सेयाफ टैंशन्वरी सकते हूं कि उस-में it नए इन्टके जोंद स्थिया फर्येंट करते हैं वह आपके इस लेवल पर न है यह यह नहीं है कि उसका treatment नहीं है बस वह फोर्मुले वाला पार्ट नहीं बाकि सब है नहीं 11,000,000 को चार लाग को डिवाइड कर दोगे तो भी मुझे कोई दिक्कत नहीं है बट वो मैंने का ना mcuse उसमें चल जाएगा सब्याक्टी में चलेगा सब्याक्टीमें जो ब्इस न करनी है वह पर्सेंटेज की करनी है mcuse मीऊर आप जैसे करो मियों को आंसरे मतलब है ठीक है काम कौन खतम अंसर आउसे निकल रहे हैं वैसे निकाल लो कि रख पड़िक करने का प्रीका 지금 होता ह गर ले लेते हैं ओ ठीक है चारों में से कितने मैं करहूं है है चारओ करा दूंए या एक कराने तो सर कहरा आपको यह है आपको बता है हमारा सर अगर अशाब मतलब आपके नहां दर आगसी नहीं लगती है जिसमें बारभार कहता हूं नहाय आप खुश होते हो वह बाले पॉस्टाइब अगसी होते हैं अब कैसे नालायक बोल यह कुछ करके दिखाऊंगा में अरे मैंने यह काता कि नालायक बोलता हूं तो बुरा तो नहीं लगता हो लगना चाहिए थोड़ा सा चुबना भी चाहिए यह नीं अव बोल दिया फिर वो जो भी नलैक बोल दिया कई बचे स्पैश्जी बूलते हैं एक बार नलैक बोल दो ना है नलैक कहेंगे उनको यह सुनके अच्छा लग रहा है होट वट तो क्या लग नहीं है उनको नलैक सुनना अच्छा मेरे पागलों और मेरे भाईयों मैं मोदी जी हूँ क्या लिख यहां पर लिखो यहां पर कोश्चन बेसिक सेलरी बेसिक सेलरी है दो लाख पर मन्त दो लाख पर मन्त ठीक है निए एंपलोई कोंट्रिबूशन इन आर्पी एफ वो है तू लेक्ट ट्वंटी थाउजंड इंट्रेस्ट ओन एम्पलोई कोंट्रिबूशन वो है साड़े आठ परसेंट आपको बताना है क्योंट एंट्रेस्ट अगला कोश्चन मेंने बेसिक सेलरी नहीं दे रहा हूं सिर्फ कोंट्रिबूशन और इंट्रस का रेट दे रहा हूं ठीक है ना कि एम्पलोई कोंट्रिबूशन ने आर्पी एफ वह है हैं हां इंट्रस्ट और वह कॉंत्रिवशन पर जियंद है एंप्लोई कॉंट्रिविशन इन कर भाच है क्ड़ोग बीच हजार रूपे पर एंदम मृइल अपड़ इंट्रस्ट यहां पर चेंज हो गया यहों गया साड़े-दस पर सेंट परहेना कि बेसिक अल्म का क्या करना है अब आपको इंड्रस जी निकालना है नतर रहे सिसलिरी तक तो आपको तो прогलौझ को towошिंटे निकालना होता हैं इंड्रस्ट में तो क्या चाहिए अपको प्रिंशीबल चाहिए व्यंड प्रिंसीबल उसने बता ही रखा frame कि आपको निकालना है कि टेक्सेबल इंट्रस्ट अगले में अगले में जी एम्पलोई कोंट्रिबुशन इन आर्पी एफ कि यह है कि चार लाख रुपे पर एनम प्लीज है इंट्रस्ट है आठ परसेंट पर एनम इंट्रस्ट है आठ परसेंट पर एनम और आपको वही टेक्सेबल इंट्रस्ट निकालना है अगला कोश्चन है फिर लास्ट एक एम्पलोई कोंट्रिबिशन इन आर्पी एफ यह है चार लाक रुपी यह हैं इंट्रस्ट यहां पर हो गया मालों 11 पर सेंट पर एनम लोच टेक्सेबल इंट्रस्ट निकालना है कि अगला कि और सुप्ट निकालना है कि यह कि यह कि यह कि यह कि यह झाल झाल कोशन इंटरस्ट के साथ भी आ सकते हैं अभी पहले करते हैं मुझे चांसिस कम है हर्ष क्योंकि एक नंबर में कोशन बनेगा ना तो एक नंबर में इतना बड़ा कोशन नहीं वनेगा बट कुछ कहने सकते मैं एक आदा कोशन कराऊंगा उसका भी झाल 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 है हां जी मैं कराऊं है चलो है पहला कोशन देखते हैं जी पहले कोशन में आरपिएफ कोंट्रिविशन कितना दो लाग बीज जार और इंट्रेस्ट भी कितना है साड़े आड़ तो सारा क्या हो जाएगा एक्जम्ट हंडड़ परसेंट एक्जम्ट अगले कोशन में अभी कोशाट साड़े दस परसेंट है साड़े नो परसेंट किसम्ट तो एक परसेंट टाक्सेबल होगा चहें कोंट्रिवुशन धाई लग तक कि क्यूं आओ तो दो लाख बीस हजार रुपे का एक परसेंट कितना आ गया बाई सो रुपे ही हो गया टेक्सेबर अगले में चार लाख है और इंट्रेस्ट आठ परसेंट है क्या कंडिशन सेडिस्वाइड है या नहीं है क्या इंट्रेस्ट साडेनों परसेंट तक है यह उस्से जादा है तो बस डेड़ लाख रुपे का जो एकसेस कोंट्रिबिशन है कि उसका आठ परसेंट तो वारा हजार रुपे का इंट्रस्ट चेक्सेवल है कि देने जी उसके बाद फिर यहां पर बताव दिए एंप्लोई कोंट्रिबिशन इन आर्पी एफ है चार लाख और यह ग्यारा परसेंट है तो सबसे पहले कि अब बच गया साड़ेनों अब गोर्मेंट नेका साड़ेनों एक्जम्ट है बट तब जब कॉंट्रिबिशन धाई लाग तक हो क्या कॉंट्रिबिशन धाई तक है धाई से उपर है तो फिर इसका डेड़ लाख रुपे का यह भी आएगा 14,250 तो टोटल हो गया बीस हजार दोसो परचास यह आएगा अब बताओ कोई दिक्कत परशाद है कि यह ट्रीटमेंट है इंट्रस्ट का बस को दिक्कत तोनी पकाइब कुल सिंपल है बस आपको यह धियान देना है कि आपको दो कंडिशन देखनी है अगर कोई दिख्शन धाय लाग तक है और इंट्रस्ट जो है वह साढ़नो परसंट तक है तो एकजम्ट है अगर कोंट्रिविशन तो यह तो अब यह तो हो गया एंप्लोई के कोंट्रिविशन का एंप्लोई के हाथ में ट्रीटमेंट क्या करेंगे अगला पाइंट यह निकल क्या रहा है कि इंप्लोईर के कोंट्रिविशन का जो इंट्रेस्ट है उसका एंप्लोई के हाथ में ट्रीटमेंट क्या करेंगे इसमें आधा पोर्शनम में करना आथामें नहीं करना कि आपको मैंने पहले भी गाथा यहां पर भी सेम लिमीट थी साड़े नो परसेंट तक एक्जम्ट है साड़े नो से उपर टेक्सेबल है वही सेम लिमीट आज भी है को गोवर्मेंट नहींकारी जो employ कोंट्रिबीशन करेगा अगर वह इंटरस्ट उस पेंटरस्ट जो आ रहे है साड़े नो परशेंट तक है तो एक्जम्ट है और अगर इंटरस्ट साड़े नो परसेंट से ऊपर है तो वह टैक्सेबल है अगर एंप्लोय कोंट्रिबीशन का साड़े 9% से ज्यादा है वो पहले भी टेक्सेबल था वो आज भी टेक्सेबल है सेम एम्प्लोई वाले किसमें जैसा हमने किया अब अगर एम्प्लोईर के only आरे अगर वह साड़े 9 प्रसेंट तक है एक्सेबल कर दिया जाएगा चाहें इंटरस्ट साड़े 9-परसेंट यहां पर कितनी है यह बस फरक है बट यहां पर एक और फरक है जो हमारे मैंने का ना सीस प्रोफेशनल के इंदर आएगा है वह फरक यह है कि 7.500ड से उपर जो कोंट्रिबिशन होगा उसका इंटरस्ट क्या हो जाएगा टैक्सेवल चाहें इतला अब जितना कोंट्रिबिशन साड़े साथ लक से उपर है उसका इंटरस्ट निकालने का तरीका इंदोंने कुछ अलग तरीके से बताया है कि मलग जैसा अभी हमने किया एंप्लोई वाले किसमें तो बिल्कुल सिंपल था उसमें तो इंट्रस्ट रेट हमें दिया होगा इसमें कोर्मेंट कह रही है इंट्रस्ट निकालने का त्रीक्का है कि लेट्स एक्जामपल एंप्लोयर ने आठ लाग रुबे कोंट्रिविशन किया तो साड़े साथ लाग तक एक्जम्ट है पचास जार पर इंट्रस्ट कैसे निकालने है उसका एक फॉर्मूला है और फॉर्मूला बस हमारे उसमें है केल्कुलेशन का पार्ट जो है वह सब म है पीसी डिवाइड वाइड वाइटू मल्टीप्लाइब आर इसमें अब एड़ों यहां पर और भी हो चुक है पीसी वन प्लस में टीपी वन मल्टीप्लाइब आर बच्चा गरे शुकर है कि क्या बोला समझ ही नहीं आया है बट है विगूल सिंपल यह है इसमें कुछ ख आ रही है कि जो तुमारे देखो मैं पहले पहले चेक्टर मैंने क्या लिखा है उपर देखो इंट्रस्ट अगर साधे नो परशेंट तक एक्जम्ट है साधे नो सुपर टेक्सेबल है फिर एक लाइन में लिखी है बट इफ एंप्लोर कॉंट्रिविशन इन एक्सेस साधे कि अब सोच के बोलना अगर मैंने आठ लाखर पर कॉंट्रिविशन किया साधे साथ लग से कितना उपर है तो पचासजा डिवाइड बाइटू कि एवरेज निकाल लो कि मल्टिप्लाय आर आर का मतलब रेट अब रेट कैसे निकालने रेट को निकालने का तरीका है रेट क गवर्मेंट तुमने प्रोनिंट अंदर पैसा लगाया तो पूरे साल में में इंटरेस्ट कितना कमाया वह तुम बतातो चाहरे और जो 掌ण बर दो पर्स होगा उसमें पर्सेंटेज निकालते रहते हैं कि रिटार्ण ओन-से ऐसे अब निकालते रहते हो तो उसमें यहीं करते होंगे profit divide by sale करके rate निकालते होंगे सेंब इसी तरह से एक बात में को बताना इसका इसका मतभब कुछ भी नहीं है मैं आपसे पूष्ता हूं मेiras मैं कि टुकांदार आपके पाप गर दुकांदार होगी तो समझ पाऊГए कि मैं अपनी जपैंका श atra Sharron लच उठाया तो मैंने अपने तिन के के गए कस्ट्वराई समालने की डि गए कस्ट्रम रहे समाहले की गए कस्ट्मर आ इस एह पूरदीन चलता रहा तो दिन के एन्ड मे फूर एक्जामपल मानओ इसके अंदर मानओ यह गया और प्छर्वीन पड़कल पगल पगल मोमो जो माइब गोड अब सुना द्याल से मैं कहना है क्या चाहरा हूं अब यह पांसो अर्बेगा स्टार्टिंग और दीन के एंड में यह दो हजार पर पड़ी है मेरा पूरी क्लास से कोश्चन है अब मैं आप सब पूछ हूं कि पूरे दिन में जो मैंने पैसा कमाया वो किस पर कमाया किया मैंने पांसो पे कमाया किया मैंने दो हजार पे कमाया या पूरे दिन में कमाया तो एवरेज क्या पूरे दिन में पैसा कमाया अब यह नहीं कहोगे किन से दो सोर पे कमाए 500 पे पांसों की उपर तो निए सिहां अनी से फिर कोर्मैंट कि एख़ी है उपनिंग कि प्लसमें कुझझ निए दिवाइड बैट यह एफलेगा इस पर तुमने दो है अश्यूंकि जब तुम्हें पता ही नहीं तुमने किस पर एवरेस निकाल लो अब यह तो करते हो एकाउंट आपने पड़ा होगा कि हम में नहीं पता हुट हम क्या करते हैं कि तो और प्रसुपलस में क्लोजिंग by 2 multiply R, R मतलब होता है IE divided by F average, IE मतलब पूरे दिन में आपने पूरे साल में क्या income कमाई, F average मतलब देखो मैंने क्या लिखे, F average का मतलब होता है opening balance of fund plus my closing balance of fund divided by 2, ये एक average आ गया, IE का मतलब interest, तो आप एक rate निकाल लोगे, उस rate को आप यहां लेकर चले जाओ, उससे multiply करके taxable portion है, तो सिंबल से बात है, calculation में हमें जाना नहीं है, मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि इतना हिस्सा आपका है, अब इसकी calculation कैसे होगी, opening balance कैसे होगा, closing balance कैसे होगा, interest कैसे निकाल लेंगे, वो भी हमारे किसी काम का नहीं है, तो इतनी से बात अपने दिमाग में लेके चलन अगर contribution 7,500,000 से जादा है, उसका interest हमें taxable करना पड़ेगा, उसका formula है, PC divided by 2 multiply R, PC मतलब जो 7,500,000 से उपर है, divide by 2 average निकाल लिया, multiply R, R का मतलब होता है, I divided by F average इस तरह साब calculation करने होगी, तो अगर आपके exam में question बन जाए, बताओ जी, अगर interest मेरा 7,500,000 से उपर है, उसको नि इन में से कौन सा formula है, तो formula है ये, PC divided by 2 multiply R, प्लस PC1 प्लस में TP1 multiply R, अब ये PC1 प्लस में TP1 multiply R का मतलब ही होता है, जैसे अभी तुम्हारा पहला साल है, तो पहला साल अगर होगा, तो ये इतना formula है, अगर तुम्हारा दूसरा साल है, अब दूसरे का मतलब के एक बात में को साना, अब जो contribution साथे साथ लाग से उपर है, क्या ये दुवारा से invest होगा नहीं होगा, क्या उस पर interest आएगा नहीं आएगा, तो PC1 प्लस में TP1 multiply R है पिछले साल का, ये पिछले साल का, कि अगर कोई contribution तुम्हारा पिछले साल साथे साथ लाग से उपर था, तो उस पर तु इतना हिस्सा जो है, ये बिलोंग करता है पिछले साल से, इतना हिस्सा बिलोंग करता है, तो इन दोनों को जोड़ के जो आएगा, उसको बोलते है, टेक्सेबल इंटरस्ट है, ठीक है, पॉर्मुला आपको याद करना है, बस, फॉर्मुला सारे बच्चे बोलो, अगर contribution सा TP1 प्लस में, PC1 multiply s, एक बार दोबार हो, PC divided by 2 multiply s, बैकिट बन, पलस में, PC1 प्लस में TP1 multiply s, PC का मतलब क्या होता है, जो contribution साड़े 7 लाग से ज्याद है, R का मतलब क्या होता है, rate, R क ऐसे निकालते हैं, I pride by f average, I का मतलब क्या होता है, पूरे साल में जो interest कमाया, एफ एवरेट कैसे निकलती है ओपनिंग बैलेंस ओफ फंड प्लस में क्लोजिंग बैलेंस ओफ फंड डिवाइड वाइड वाइड टू है यह आपके और पीसी वन प्रसमें टीपी वन जो है पिछले साल का जो कॉंटिविशन साड़े साथ लाग से उपर होगा वो और जो उ स्कार्ण हों उट सेप्ट है डिटार्मेंट के बाद क्या होगा फिर हमारा ओर खतम हो जाएगा फिर मूर्ड यू रंप बचेगा इससे पहले कॉच्छन करेंगे ढ иск je पता लगे कि जो हमने किया वह हमारे पल्लेह यहीं पड़ाई किस निकालने का घु सोसक्तर एक assistants to देर रखा है फिर तो काम ही खता हुआ उसके में कैलकुलेशन करने हैं ठीक है आउज यह कोश्चन लिखो मेरे साथ और यह मैं कराऊंगा आपने नहीं करना क्योंकि आप करोगे तो फूरी क्लास बीद जाएगी है और हमें सेल्री खतम करना आज लिकोरी बेसिक सेल्री हुआ करना कि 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 एक है कि एक है कि फोट्टी परसेंट भरूट है कमीशन करने दरनोमर जो है बारा लाक रोपे साल है एंप्लोई कोंट्रिबूइशन इन आर्पिया और लग एंप्लोईर कोंट्रिबूइशन आर्पिया बेशिक सेलरी इंप्लोई कोंट्रिबूइशन एंप्लोई कोंट्रिविशन ग्यारा परसेंट परेन आपको निकालनी है टेक्सेबल अच्छा पहले लिख लो इंट्रेस्ट ओन एंप्लोयर कोंट्रिबिशन आठ परेनम निकाल के दिया हुआ है फिगे लोज अब हमें क्या निकालनी है टेक्सेबल सेल्वें आउच करते हैं इधर देखो ध्यान से लिख लिए कुशन अब आजाओ नीचे सॉल्यूशन सबसे बहले लिखो बेसिक सेल्री कितनी है छे लख बहत्तर लाक रुपे की सेल्री आगए प्लस में इसमें जोड़ दोगे डीए कितने परसेंट है दस परसेंट साथ लाक बीज़ा यागए डीए प्लस में कमीशन वन परसेंट है बारा हजार कमीशन है प्लस में एंप्लोई कॉंट्रिविशन यह कुछ भी नहीं करेंगे क्योंकि बेसिक सेल्री आपने पूरी ले रखी है सबुत एक प्लस में एंपुलोईर कोंट्रिवीशन यह हमें देखना है कितना टेक्सेबल करना है प्लस में इंट्रस्ट ओन एम्प्लोई कॉंट्रिबिशन यह देखना कितना ट्रेक्सेबल करना है प्लस में इंट्रस्ट ओन एम्प्लोईर कॉंट्रिबिशन यह हमें देखना कितना ट्रेक्सेबल करना है बस यह तीन चिरी हमें निकालनी है तो हमारी ग्रोस सेलरी है कि इसको माइनस करते ही हमारी टेक्सेबल सेलरी आजाईगे निंद्ध वस तीन जली हमें निकाल लिए अगर वोती जो निकल गई तो कोश्चन कहता में हमारा वस ठीकर आउंजे निकालते हैं वन्बैवन निकालते हैं सबसे पहले हम निकालते हैं टेक्सेबिल्टी ओफ एम्प्लोयर कॉंट्रिबूशन यह निकालते हैं ठीक है अब सबसे पहले यहां पर लिखो एम्प्लोयर कॉंट्रिबूशन अब बताओ कितना है कितना कि एम्प्लोयर 14 किसका बेसिक सेलरी का तो बेसिक सेलरी 72 लाख है कि उसका 14 परसेंट 10 लाख 8000 इसना इतना उसने कॉंट्रिबूट किया है कि अगरी माइनस में एक जम्ट अगरी का बारा परसेंट है अब सेलरी जो है बेसिक 72 लाख प्लस में डिये उटोए कितने परसेंट है तो 7 लाख 20,000 का 40 परसेंट है कि दो लाख 88,000 कैसे आया साथ लाख 20,000 का 10 परसेंट था उसका 40 उटोए वाल है प्लस में कमीशन बारा हजार खुद भी ना समस्ते रहना कि पल्ले पढ़ रहा नहीं पढ़ रहा है कि यह टोटल सेलरी आ गई है मेरी है कि पिजत्तर लाख है कि इतनी सेलरी आ गए ठीक है को दिक्कत तो नहीं है अब इस सेलरी का इस सेलरी का गवर्मेंट ने बोला बारा परसेंट तक एक्जम्ट है कि इचत्तर लाख है कि जत्तर लाख का 12% एक्जम्ट है मतलब 9 लाख रुपे अ इतने परसेंट एक्जम्ट है जिस हुए थिक्त अब 9 लाक रुपे एक्जम्ट है तो एक्सेस जो आ गया वा गया 1,8,000 पर यह हो गया taxable in excess of 12% एक तो ही आ गया अब क्या मैंने 12% से उपर वाला टेक्सेवल कर दिया अब कितना बच गया 12% अब 12% जो है वो नो लाख है है अब गॉर्मेंट ने का जी कोंट्रिविशन अब टू 12% वो जो है नो लाख है इस नो लाख के दो टुकड़े हैं साड़े साथ लाख और डेड़ लाख है तो यह है एक जम और यह है टेक्सेवल तो एक तो टेक्सेवल होगा यह है एक लाख 8000 और एक हो गए देड़ लाख है तो टोटल टेक्सेविल्टी जो आएगी इन दोनों की दो लाख अठावन हजार पे टोटल एंप्लोयर कोंट्रिविशन टेक्सेवल है अब बता और यह कोई दिक्कत कि सासत पूछ लेना कोई दिक्कत हो दो कि कोई दिक्कत तो नहीं है ना वहीं बारा परसंट से उपर वाला पहले निकाल दिया फिर बाना परसंट तक नो लाख रुपे उसमें साड़े साथ लाख एक्जम्ट है बाकी डेड़ लाख रुपे टेक्सेवल है तो टोटल लोगा दो लाख थावन जा इसको भी ले जाओ इसके अंदर यह आगे हां पर दो लाख अठावन जाओ कि चलो जाओ अब आजो इंट्रस्ट ओन एंप्लोई कोंट्रिबिशन अब लिखो यहां पर टेक्सेविल्टी ओफ इंट्रस्ट ओन एंप्लोई कोंट्रिबिशन ठीक है अब मेरे को बताओ अब इंट्रस्ट रेट कितना है 11 अब इंट्रस्ट रेट 11 परसेंट है इसके दो टुकडे कि 9.5 परसेंट कि 1.5 परसेंट कि अब 1.5 परसेंट कि अब 1.5 ए इन एंपलोई ने कुंट्रिविशन कितना गिया है आठ लग ना ते आठ लग कही आ गया तो आठ लाग का वन पॉइंट फाइफ परसेंट बारा हजार पर तो यह आ गया फिर रहाजा साड़ेनों अब गोर्मेंट ने का अगर यह साड़ेनों परसेंट है तो अधाईला कलक कर दो और साड़े पांचला कलक कर दो कि इन एक्सेस ओफ 2.50 लेक अब यह तो आपका इसका साड़ेनों परसेंट कि यह एक्जम्ड है अब इसका साड़ेनों परसेंट जो होगा कि पांस लाग पचास अरगा साड़ेनों परसेंट यह हो गया बावन हजार दो सब्सक्राइब यह हो गया टैक्सेवल तो एक तो यह और एक यह इन दोनों को जोड़ दो टोटल इंट्रेस्ट रहा गया चोंसट अजार यह टैक्सेवल हो गया जी कि यह एंपलोई के कोंट्रिबीशन पर है तो आप इसको यहां रहे पर कर दो चोंसट दो सब्सक्राइब अब निकाल दो टैक्सेविल्टी आओ जी अब आएगा टैक्सेविल्टी ओ इंट्रस्ट ओन एंपलोयर कोंट्रिबीशन अब बताओ इंट्रस्ट कितना है 8 परसेंट देट इस अब टू 9.5 परसेंट अब गोर्मेंट अगर अब टू 9.5 तो साड़े साथ लाख तक कोंट्रिबीशन अब टू साड़े साथ लाख और कोंट्रिबीशन मोर देन साड़े साथ लाख तो साड़े साथ लाख तो यह तो एक्जम्ट है अगर साड़े साथ लाख से उपर है अच्छा एम्प्रोयर ने कितना कोंट्रिबीशन किये दस लग आठ हजार ना तो साड़े साथ लग से कितना ज़्याद है दो लाग अठावन जार तो दो लाग अठावन हजार का आठ परसेंट तो यह दो लाग अठावन जार जो है देट इस इन अठावन जार का आठ परसेंट आएगा बीज हजार 640 रुपे यह भी टेक्सेबल अठीक है ना वैसे साड़े नौ एक्जम्ट है बट गोर्मेन ने का साड़े नौ एक्जम्ट तब है अगर वो साड़े साथ लाग तक हो अगर वो साड़े साथ लाग से उपर है तो एक्सेस कोंट्रिबिशन का इंट्रस्ट तुबारे हाथ में अब यहां में पीसी डिवाइड बाई टू मुल्टिपले आर मैंने क्यों नहीं लगाया क्योंकि वो रेट हमें दिया हुए अगर वो नही 340 या गया है अब बताओ टोटल ग्रोस सेलरी है कि एट है नहीं है वहत्तर लाग साथ लाग बीस हजार बारह हजार दो लाग अठावन हजार चोंसर्ट दोसों पचास बीस छेंसों चालिस तो एट्टी टूल है सेवन्टी फॉर थाउजन एट नाइन ती यह ग्रोस सेलरी कि माइनस में पचास दर कर दोगे तो एटी टू लैक ट्वन्टी फॉर थाउजन एट नाइन टी इह में टेक्स से बचले हैं कि दो कितना सिंपल कोश्चन है अगर अराम से करते रहें तो एक एक पाइंट को उठाओ कॉंसेप्ट अपने दिमाग में लेके आओ मजा आता ह कोशन करने में तो इपर बड़े कोशन करने में मजा आता है बस वो स्टेप्स पता होने चाहिए हमें पर्सेंट तक जितना साड़े साथ लाग से उपर ता उसका टेक्स से बलोता है अगर कोई दिक्कत तो नहीं है लोक कर दो उसको पक्का पक्कारी चलो तो अब जाके हमारा यह पाइंट खतम हो गया कि अगर एंप्लोएर ने कोंट्रिविशन किया उसका ट्रीटमेंट क्या ऐंबर र क्या होगा अब आज या अगर अगर पैसा nor पैसा मिल रहे तो क्या होगाалоरत गाट को एक बात में को ता एक सिंगल पैसा भी हम अघ्जम्ट कर देंगे सिंगल पैसा भी हम और पीएफ का टेक्सेबल निक करेंगे रिटार्मेंट के बाद चाहे 50 लाख हो 80 लाख हो सो लाख हो पांच क्रोड़ों हो 10 लोड़ों जितना पीएफ मिल रहा है सारा एक्जम्ट है और पीएफ कोई छोटा मोटा नहीं मिलता और चाहे करने हैं जितने गोर्मेंट जोब में हैं उनको पीएफ कम से कम भी 80 लाख मिलता है अब अगर 80 लाख रुप का पीएफ मिला और पीएफ है तो गोर्मेंट का सारा एक्जम्ट है बट सब्जेक्ट टू कंडिशन इन तीनों में से अगर सिंगल कंडिशन भी सैटिस् इसके बाद कि आपने किसी कंपनी में लगातार अगर पांस साल काम कर लिया फिर पीएफ मिला सारा कसी संप इसक्ट कम से कम साल उस कंपनी में काम करना है एक्जम्ट करने के लिए अगर तुम्हें तार्पैफ एक्जम्ट करवाने हैं र mín स्yez perspectives कर आना कदिशन एंगर आपन आपने पांस साल से पहले जोब छोड दी है नोर्मल बताओं नोर्मल पांस साल के बाद जोड़ूँगा तो एंग सरकते हैज अगर पांस पहले छोड़ूँगा बट गोर्मिंट कने फिर भी एक्जम्ट कर देंगे. It means अगर job छोड़ी आपने 5 साल से पहले तो भी एक्जम्ट कर दें कब? अगर कोई reason इन 3 में से 1 है. सबसे पहला reason आपने job छोड़ी due to ill health of employee. Employee की तबियत खराब है. डोक्टर ने medical certificate दे दिया कि ये काम नहीं कर सकता. कि कम से कम एक मेहने का रहस्ट चाहिए अगर यह certificate आप दिखा देते हो फिर पांस साथ पहले है सारा पैसे एक्जम्ट है कि सेकिंड आपकी तब्याइश सही है सेकिंड रिजन है डिस कॉंटिनियूंस ओफ एंप्लोयर बिजनस मेरी गल्ति क्या ची है। मैं जोजोब कैसे करूं है तीसमसरा रिजन है मिरे तबियत भी सही है। कि Employer का बिजनस भी चल रहा है फिर भी जोब होड़े पांक सा थे पहले किसलिए क्योंकि Reason ब्यूंड कंट्रोल एंग कि सिरी लियुप मतलब लग वहब एक काम करने का एंवायर्मेंट नी ये कि विव और घर करते हैं कि कि हरास्मेंट करते हैं कि ओवर प्रेशर मां एजज़त नहीं निकरतेे पैक निया जरियोगे त्फ़ red और इस हकारतम पांच थी पहले विए अग्जम्ट कर देंगे क्योंकि वह और रीजन आपकी कंट्रोल में ना किसी की नेचर चेंज को क्या आपके कंट्रोल में है है फेसे आपके देखा होगा कई लोग छोड़ यह पूर शुट्टी बात पर गुस्सा अब कुछ भी बोल दोगे ना उन्हें गुस्टा नाक पर सवा रहा है कि कि आप कितना चेंज करोगी कि टेंज आप हो सकते हो तो आर विफ प्वोर एवन बिग फॉर क्या मंसी इंदर बहुत बड़ी दिक्कत आती है सरी को कि MNC कंपनियां जितनी बड़ी-बड़ी MNC कंपनियां को मैंने पहले भी का था आजकल तो कई MNC कंपनियां पूछ लेती हैं इंट्रिव्यू के अंदर ही कि आप पाइटीस में जाने से दिक्कत तो नहीं करते हैं कि वह यह नहीं कहते कि पी-ओ बट वह यह जुरूर कहते हैं कि पार्टीस में आ जाना क्यूंकि हमारे क्लाइंट आते हैं अब बच्चा है तो मैंने का ना कंपनी बीस लाख देने से पहले चेक करती है कि आप कितने के इंसान हो क्या चालीस लाग लिगी करोगे तो 20 लाग देने को दिक्कत नियां 20 लाग कंपनी को बचने बीस लाग आप क्यों पर गएं और यह पांस लाग भी रिवर्ट नहीं करता कई बार क्लाइंट मेरा आया फोरण से क्लाइंट आया सेटेड़े को हमने पाइटी रखी मीटिंग है उसके बाद पाइटी है आपने फोन कर दिया मम्मी अलाउन नहीं कर दी कि मैं पाइट इसमें नहीं आती छेटे घर वाले लाउनि करते तो वह लें घरी बैठ जो विरा है वें सिंबल जी बात है सारे कुलीक्स मा पे हैं सारे यहिग उना पड़ता है वो यह नहीं करेंगी पीलो ऑप करें चिकन खालो करें सिंपल जिवाद आप खड़े रहो आप उनसे बातचित करो क्योंकि जब तक सिंपल जिवाद आपकी नेट्वर्किंग अच्छी नहीं होगी हमारे पास क्लाइंट कैसे आएंगे और कॉम्पीटिशन है वो यह क्लाइंट को लेने के लिए सो कंपनी खड़ी है अब अगर आप एक और में को बीस लाग चाहिए मंडे टू फ्राइडे काम करूंगी सेटेड़े संडे कभी निया जाओंगी कहीं ओफिस का ट्रिप जाएगा तो नहीं जाओंगी मैं घरी बैठोंगी तो बोलेंगा आप घरी बैठों कि फिर वह आपको बीस पच्छीज दार की जोब मिल लेकिसे काम चला लेना क्योंकि आर हर कंपनी में कंपिडिशन है इवन आरकल तो कई कंपनी में यह अधिन करते हैं और इसमति पूछ लेटेंивал को अगर नहीं करते करते हो हो अगर नहीं करता हम अब सब्सक्रणब मेल जोब मिलेगी मिलेगी बसकी दर प्रोब्लम किया आती है यह जैसे मैंने क्या बोला कि आरे पारिटी जोती है अग इसमाननों मैं हूँ आज तक के बीछ कि दूए भी यह सिर्प यह ईवर मैंने जो जोगते हैं एक बार तो टेस्ट कर ही लेना एक बार तो चलती है एक बार में क्या होता है एक थोड़ों होता है मैं का मिरे को नहीं करनी तो नहीं आपकी अपने रूल्स मेरे रूलस हा झालाओ काम नी करवांगा उनना उनका सिर्फ मोटीव यह होता है कि वकि वे लूग देखना साथ में यह कोई चिकन कह रहा हुगा ह। हमसे बैठानी जाता कर सामने ड्रीन कर रहा है हमसे खड़ा नी हुआ जाता तो यह चीर गलत है कि यह आंगे कांपरी में दिक्कत देगी आपकी ग्रोथ में दिक्कत देगी को कोई गुल आपकोई कुछ भी कर स्क दों कम्पनी को बंद कर वा देंगे। है कि उक्ति को है धनी आप की लाइफ के अंदर प्लिसी चेंज करें निए धर बोल सकता है जो सकता है कि हमारी म्हींटिंग आप में अपकोटाम पर कि आपका दिल जानता है आप नहीं पीते हैं आप लोगों की सोच को कैसे रोक लोगे प्रोब्लम के मुझे लगता है कि इंडिया में हर इंसान दूसरे के बारे में ज्यादा जानता है कि हर इंसान को दूसरे के बारे में आजकर इतना पता है और यही काबलियत उसको उस नोक्री तक लेकी जाती है जो चपडासिया गाड की होती है कि इसको दूसरे बारे में पता है उसको अपने बारे में नहीं पता और जिस दिर हर इंसान को अपने बारे में पता लग गया वह उसी दिन उस लेवल पर जाएगा जो अब्दुलकलाम और मानी हो जहां बने होगे क्योंकि दूसरों का नहीं सोचते हैं हमारी सोच ही दूस आथवलेने क्या पूचा होगा इसने क्या सोचा को ज graphic Oh ऐसे क्यों देख रहे हैं इसके दिल में क्या चल रहा है ठीकर कि आप लेसा आप दोस्रों की बात हमेशा पीज़े लोगो तो आप अपने उपर ध्यान देंगे तो आगे बढ़ेंगे आप दूसरों से ओपर ध्यान देंगेuent Bennett सों कभी आज हूंब क्योंने को यह से चोछी होती है इतनी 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 त तनी ही पाता हूं वह उनके सामने कोई नहीं है उनके सामने बस एक दूसरा इंसान है अगर यह नीचे गिर जाए वह खुश रहते हैं उनकी जिन्दगी उससे दूर देखी नहीं पारी कि उससे दूर भी एक दुनिया है ठीक है तो सिंबल जी बात यह है कि आपको मैं से कई बार बीच में थोड़ है कि आज आप से कई वच्छे ऐसे होंगे एक फोटो डालने से पहले है कि बीस बार देखते होंगे पहले उसको और इसलिए नहीं कि आपको वह कैसी लग रही है इसलिए कि जब मैं डालूंगी तो लाइक कितने आएंगे कि इसलिए कि दूसरे को कैसी लगेगी अपने कोई नहीं ले अपना बुरा कोई नहीं दिखाता sister कि इसा मैं अपना बुरा क्यों दिखाऊंगा जि attached to the other note 16": कि में अपना back-end क्यों दिखाऊंगा। कि मैं अच्छा Suswar और स्टार्ट तो फिर काम खतम लाता है तो मैंशा आपनी लाइफ से खुश रहो भगवान ने बहुत कुछ दिया आपको वसी यह पाद ध्यान दो ठीक है चलो वापीस आजाओ प्रवश्चन आज यहीं तक करते हैं ठीक है मंत्र मुख दो जाते हैं तो हे पार्थ तो मैं य पांत साल के बाद जोब छोड्mer दूसरी डीकर पांत साल से पहले जोब छोड़नीं तो ise पहला निकल किया रहे हूं दूसरा डीसा कॉनेखन इस ओ और क्या रहे है paragraph beyond control कि एकर कोई रिजन ऐसा है आपके नहीं तो भी आप जोड़ दो प्याई क्या जाएगा थेख्ञ को दिख्कत तो नहीं है अजा तिस बिजिए से मनलो भी कंपनी में काम कर रहा है झाइ इसका मालो ऑरतिए है हमारा हमने एक फंट बना रहा है आरतिया चार साल के बाद इसने कारी में आपकी कंपणी छोड़ना चाहता हूं ना इसकी तभीयत खराब है ना मेरा बिजनस बंद हो रहा है और ना ही रीजन ब्योन कंट्रोल एपर अवार्मेंट भड़िया एंवार्मेंट खुश हाई है कि अब यह कंपणी क्यों चोड़ना चाहरह है इसने का मेरी सेलरी कम है अपने मुझ से कहता है ऐसा environment कहीं नहीं मिलेगा ऐसे employer कोई नहीं मिलेगे बड़ने अच्छी बातों से घर तो नहीं चलता ना तो है जुइयिए तो इसलिए मैं कि टाव हृं सैलरी मिल रही है ज़ाधा इसरों क्यों छोड़ने हैं कि अब पानस साम चोड़mor बट गवर्मेट कर आड करें कब अगर यह पैसा Рपीयव का कैश नहीं लेता गुदल लेता जिस पैसे को नई कंपरी में ट्रांसफर करवा लेता कि प्यृजय और इस कंपणी और उस कंपरी में जो इसने काम किया दोनों को मिला गर पांस सालो जाते । इंधम्रों जैसे चार साल काम किया इसका आरपी फंद अला पाँचो मैंने कहले ऑपना पैसा इस कॉंपने के वे तु टैन्सफर करतो मैं यहां पेडी करूंगा सिबस्राइब किरो कि टिए ऑर ऐग देखे और ऑप स्थोड़ ich अगर old employer से पैसा new employer में transfer करवा दिया और दोनों को मिला कर अगर पांस साल हो चुगे थो पैसा एक्जम्ट हो जाएगा ठीक है अब देखो यहां पे क्या लिख है old employer new employer transfer टोटल मिला कि अगर पांस साल हो जाते हैं तो सारा पैसे एक्जम्ट है नहीं तो टेक्स अब देखो तीन कंडिशन अपने दिमांग में के चलना जी पहली कंडिशन सबसे पहली अगर जोब छोड़ी आपने पांस साल यह उसके बाद सारा आर्पेफ एक्जम्ट है अगर जोब छोड़ी पांस साल यह उससे पहले पर रीजन कोई भी एक है पहला रिजन का निकल करें डूट इल है अगर आप ट्रांसफर हो रहे हो नएं एंप्लोयर के यहां पर पैसा ट्रांसफर कर वारे हो और दोनों को मिला के पांस साल हो जाते हैं तो सारा कैसा एक्ज अब आपचा करता सर अगर इनमें कहीं पर भी कवर नहीं तो क्या होगा फिर आरिप प्र जाएगा टैकसेबल फिर एक्जंशन नहीं मिलेगी अगे गश्म्ट करवाना हैं तो इन तीनों में कहीं न कहीं करना पड़ेगा बस यह पद्ध्यान के बासना पका तो यह होगा ज उस्ट एक जोब छोड़ना चाये, एक महिना पहले नोटिस में को देखा, जोब छोड़ दे, ऐस थोड़ा कि ऌप किसी कंप्री में काम कर दो पुर्जिंदकी ली बंद गही। यह को नहीं काम करना मापने, मैं को नहीं पैकेज मिल रहा अच्छा, तो एक महिना पहले इसको ताकि वो अपना अरेंजमेंट कर ले और आपको जा सकते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं ठीक है अब यह सारी बाते हमारी आर्पीएफ के हैं जी अब हमारा लास्ट फंड यू आर्पीएफ है यह तो सिरफ पांट से साथ में इंड्रेस में कुछ भी नहीं यह यू आर्प जो फंड अन्रिकोगनाईज है अपने बोल तो क्या उसको डिडेक्शन मिलनी चाहिए जो फंड ही अप्रूव नहीं है क्या डिडेक्शन मिलनी चाहिए तो एक बाद चेक करना है यहां पर क्या लिख है एंप्लोई कॉंट्रिबिशन टेक्सेबल एंड नोट एलिजिबल 80C में से यह माइनेस निहोंगा यूःप स्पफ होगा अर्प और के यह निहोंगे आच कि उसके बाद मोंट्रिबूईर रेिशन नोटेक्सेबल इंट्रेस्ट सारा का सारा नोन टेक्सेबल चाहिए वो एंप्लोई का हो चाहिए वो एंप्लोयर का हो अब चाहिए क्या कमाल की बात है कितना बड़ा फंड है तो बहुत कहां आरपी आफ में भाजी साथ दिमाग खराब कर दिया यह तो अच्छा क्या फिल आ रही है कैसा लग रहा हैं अब सोचके बोला डूरिंग चाहिए हैं तब ज्वान भी तेक्सा मिले गा तो तो वाजयेगा है तो सारा सीरा मेट को तो गौर्वेर ने का देखो जी यहां नोन टेक्सेबल नोन टेक्सेबल जैसे रिटार्मेंट पर पैसा मिलेगा अब आजाओ एंप्लोयर कॉंट्रिबिशन जितना है सारा टेक्सेबल कि जो उस पर इंट्रस्ट आ रहे है सब टेक्सेबल सेलरी हैड में कि एंप्लोई कॉंट्रिबिशन नोन टेक्सेबल कोई बोलेगा क्यों ओल्रेडी पहले टेक्सेबल हो चुक है उसका इंट्रस्ट टेक्सेबल बट यह अधर सोर्स में टेक्सेबल होगा यह स्पेशल पाइंट है यह बाद ध्यान देना कि जो employer का interest है taxable वो भी है बट वो कहां पे है salary में और इसका interest taxable होगा वो कहां पे होगा other source में वस यह बाद ध्यान देना जाए अब मेरा पूरी क्लास से question है आपको मैं question दिखाता हूं आपने मुझे answer देना है इसका लोजी को आफ व्हार ताय हो ये अो बाद वे कि यह लो जी कि कॉश्टन पढ़ना हूं कि कोश्र बढ़ना जी द्यान से बोलो कह लिख है मिस्टर ए कब रिटायर हो रहे हैं फ्रॉम सर्विस ओं थर्टीफ दिसंबर यहां पे लिख लेना 2022 तो जार आफ्टर अब बस इतना मुझे अंसर कितने साल के बाद हो रहे हैं अगर यह आरपी एफ है तो सारा एक्जम्ट ह कि कुछ वोला मैं ने अगर यह तो सारा क्यूंढ पांस साल से ऊपर हो चुके हैं जाना यू आरपी एफ में कोई ऐसे लिमिट नहीं है यूरपेफ में जब भी रिटेर्मेंट लोगए टेक्सेबल है चाहे पांस साल के बाद हो लिमिट सिरफ और पिया नहीं है मुझे नह साइन को पढ़के यह कन्फर्म हो गया अगर यह आर्पियस है तो सारा एक्जम्द है अगर देखते आंगे क्या मिस्टर ए रिटायर फ्रॉम सर्विसों 34 दिसंबर आफ्टर 25 यर फोलोइंग आर्दा पर्टिकुलर इंकम इंसेंटी फोर प्रीविस यर मानलो 22 तइस आपको दिया हुए अब ध्यान अखना उसको मिल रही है सेलरी नो महीने की क्योंकि रिटायर्मेंट दिसंबर में वी न तो एपरेल से दिसंबर तक की सेलरी मिली है उसको डिये उसको मिले इतना अब ध्यान से लंसम इंप्लोयर का उसका इंट्रस्ट कितना एंप्लोयर का उसका इंट्रस्ट क्या दिया हुआ है बढ़ भी कोशन खतम नहीं हुआ आगे देखते हैं फिर पगर पीपेफ में टीपोसिट किया 40,000 इसका तो ट्रीट्मेंट डिडेक्शन में करेंगा आगे जहां से बंदम आउ आगे को एंप्लोयर कोंट्रिविशन दोलग 20 दार पे इंप्लोयर का सेल्री में एंप्लोई का कॉंट्रिविशन 270 है एक जम्ट है क्योंकि पहले टेक्सिवल उसका इंट्रस्ट आठ गया रहा है यह कहां करोगे अधर सोर्स में अब एक बार चेक करना देख जींगे इंकम एंप्लोयर शेर दो बीस उसका इंटर्स पचासदार दो सब्सक्तर अधर सोर्स की इंकम एंप्लोई का इंटर्स साथ जारवे टोटल इंकम तीन लग तीस लाइब इंटर्स इंसरा नीं करेंगे क्योंकि गोर्मेंट बात क्याते कि सेलरी हैड में वह पैसा आता है जो एंपलोयर एंप्लोई इंप्लवी को देता है अभी तो उसके खुद का पैसे पर मुझे इंप्रस आएगा तो कि इसमें पर आधके दौ्टबूवेश की अधर सॉस के आंसर भी एनी डिफेरेंट इफ दा फंड मेंशन अबब वस रिकोगनाइज पूविडेंट अगर वो आरप होता तो छे लाखरवे सारे क्या हो जाते एक्जम देखो जी सिंस फंडे रिकोगनाइज वन तब मैचोटी जो मिल रही है पच्छी साल के बाद वो सारी कि सारी एक कभी कोशन बना नहीं है तो रीजन क्योंकि आपने आप में दो हाती बैठें एक छोटा हाती स्पीए और बड़ा हाती आर्पिया तो ओल्रेडी उसको बहुत सारे ओप्शन से कोश्चन देने के तो यूर्प में क्यों बनाएगा ठीक है बट मैं यह नहीं कहारा बन नहीं स प्रशन जो बनेगा वह यह तो बनेगा एसपीएफ में सिया बनेगा आर्प यह बस यह बाद ध्यांदो ठीक है अब फटावर्ट से आसा करते हैं दस मिंड लगा के सारे पीएफ एक बार रिवाइस करते हैं फिर उसको प्लिएफ को दियां से अब टोटल हमने पीएफ जो कोशन होते हैं चार चार कोशन कौन-कोन से पैरा कोशन क्या रहा है एंपलोई के कोंट्रिबिशन का एंपलोई के हाथ में ट्रीटमेंट क्या होगा दूसरा कोशन क्या है एंपलोईर के कोंट्रिबिशन का एंपलोई के हाथ में ट्रीटमेंट क्या होगा तीसरा कोशन क्या दोनों के contribution पर जो interest आएगा उसका employee के हाथ में treatment क्या होगा और चोथा question क्या है after retirement जो lump sum पैसा मिलेगा उस lump sum पैसे का employee के हाथ में treatment क्या होगा यह चार question आ रहे हैं question number one सबस्वेले बात करते हैं SPF की तो government ने का जो employee contribution है उसका उसके हाथ में treatment करेंगे taxable and eligible for deduction under section ATC और डेड़ लाख रवे तक की लिमीट होगी बस यह पात ध्यान दो अगला फिर employer ने contribution किया तो government ने का वो हम खुद है तो वह exempt कुछ भी taxable नहीं करेंगा फिर employee contribution पर interest आएगा तो government ने का अगर वो contribution धाईलाग तक है तो वो सारा interest exempt है अगर वो contribution धाईलाग से उपर है तो आने वाला इंट्रस्ट employee के हाथ में taxable है excess portion पर बस यह बात ध्यान दो फिर employer की contribution पर जो interest आएगा वो सारा exempt है retirement पर मिलने वाला पैसा भी सारा exempt है SPF में यह बाते हमने की अगला point फिर हमने complete किया आरपी एफ आरपी एफ में employee contribution टेक्सेबल एंड एलिजिवल फो डिड़क्शन अंडर सेक्शन एटी सी और डेड़ लाखर पर तक की लिमीट होगी वह से बात ज्यान दो फिर मैंने का जो एंप्लोयर ने contribution किया तो सबसे बहले गवर्मेंट ने का जितना contribution किया वह लिख लो फिर तुम चेक करो कि उसका जो यह contribution है क्या उस सेलरी के बारा परसेंट तक है बारा से जाद है कि सेलरी के बेसिक प्लस में डिये उटोए प्लस में commission percentage वह सेलरी निकाल लो उसका बारा परसेंट इसके नीचे लिख लो फिर उपर वाले को नीचे वाले से compare करो अगर उपर वाला जादा है तो मदब contribution बारा परसेंट से उपर है तो वह difference taxable कर दो employee के हाथ में फिर जो बारा परसेंट है उससे बात करो अगर यह बारा परसेंट साड़े साथ लाग तक है तो यह exempt है अगर वह साड़े साथ लाग से उपर होगा तो वह भी employee के हाथ में taxable है यह treatment करेंगे employer के contribution का फिर बात आगई interest की अब government ने का देखो जी अगर employee के contribution पर interest आ रहा है तो यह तो वह साड़े नो परसेंट तक है यह वह साड़े नो परसेंट से जाद है अगर वह साड़े नो परसेंट से जाद है तो access interest employee के हाथ में taxable है टोटल contribution का वह taxable हो जाएगा बट अगर interest साड़े नो परसेंट तक है तो तुम यह देखो तुमने contribution कितना किया अगर वह contribution धाई लग तक है तो फिर तो वह interest exempt है अगर वह contribution धाई लग से ओपर है तो access contribution पे जो interest आएगा वह employee के हाथ में taxable होगा चाहे इंट्रेस्ट साड़े नो परसेंट तक ही क्यों ना हो यह बाते हमने की फिर आगे एंप्रोर की contribution का क्या होगा तो एंप्रोर की contribution पे जो interest आएगा तो गमेंट तक एक्जम्त है साड़े नो परसेंट तक भी taxable हो जाएगा अगर contribution साड़े 7,00,000 से ज़्यादा है अगरald contribution जो किया सारह aixíनल कोई दिक्कत नहीं है साथे साथ लक से ऊपर होगा तो access contribution का own नेट से बला है चाहें वह 0.5 परषेंट तक लिखाले है तक वह बता इन्होंने बताया ठीक का हैी रिखि डिवाइड बाई तू मांटिप्लय divided by F average, IE का मतलब पूरे साल में जो आपनी income कमाई F मतलब opening balance of fund प्लस में closing balance of fund divided by 2 और TP1 प्लस में PC1 जो है वो पिछले साल की duration की बात करें कि पिछले साल का जो taxable होगा वो भी यहां पर आपका आजाएगा, फिर यह सारे बात complete करने के बाद पैसा अगर retirement के बाद मिलेगा तो क्या होगा, तो गौर्मेन ने का देखो जी, तीन condition अगर satisfied, तीन में से कोई भी एक condition अगर satisfied कर दोगे, तो सारा RPF exempt हो जाएगा, पहली condition आपने जोग जो छोड़ी है, आप रिटायर हो रहे हो पांस साले उसके बाद, तो सारा RPF exempt है, अगर आपकी retirement पांस साले उससे पहले हो रही है, reason कोई भी एक है, तो भी exempt हो जाएगा, पहला reason के निकल कह रहा है, आपकी तबियत खराब हो गई, आप इसलिए रिटायर हो रहे हो, exempt है, एमप्लोयर का business ही बंद हो गया, इसलिए रिटायर हो रहे हो, तो भी exempt है, तीसरा अगर government के रहे, reason beyond control है, कहां पर काम करने का environment नहीं है, infrastructure है, कुछ भी आपको reason हो सकता है, आप proof कर दो हमें क्या वहां पर काम नहीं कर सकते हैं, तो भी exempt कर देंगे, तीसरा government ने बोला, आप यहां से कहीं और ट्रांसफर हो रहे हो, और पैसा आपने ट्रांसफर कर वाली है वहां पर, इन दोनों company को मिला के अगर तुमारे 5 साल हो जाते हैं, तो भी हम क्या कर देंगे, यह तीसरी condition है, नहीं तो फिर जो RPF मिलेगा, वो हो जाएगा taxable, फिर taxable नहीं होगा, क्योंकि सारा पैसा में retirement पर taxable करना है, retirement पर government ने बोला, employer contribution, taxable, salary head में, उसका interest, taxable, salary head में, employee contribution, non-taxable, क्योंकि पहले taxable हो चुका है, उसका interest taxable करेंगे, other source के अंदर, यह सारी बाते हमने किये हैं, जी, तो यह हमारा PF है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो I think, clear ब हमने complete कर ली, RPF और, URPF हमने complete कर ली, ठीक है, तो यह सारी बातें बस आपने करनी हैं, अब एक दो पाइंट और है, salary pack करके class खतम करूंगा, अब एक दो पाइंट और कौन-कौन से हैं, पर अब बता निए बता है, अगर बताया, तो फिर तो खतम है, नहीं बता तो बताने जा रहा हूं, एक है, surrender of salary, और एक हमारी होती है four going of salary, अब surrender of salary, और four going of salary, इन दोनों का क्या मतलब है, आपको बताने जा रहा हूं, कई बार एक्साम में क्यrift question बन जाता है, कि surrender of salary, एक सेविरिये एक्ष्म पै याँ फोर ऑंगउम सेल्रीं एक्षा यह से बलए एक्षा प्सेंदर क्यों होता है त्याग दिना तुल से ते एक्षामपल मांन लो मैंने साथ साल तक बहुत पैसा कमाया है कि अब साथ साल तक मैं इतना पैसा कवा है कि अगले आने वाली लाइफ मेरी राम से खतम हो सकते कोई दिक्कत नहीं है बट मुझे अभी भी काम करने का शूंग है कि अब जो मैं कहता हूं कि मैं काम इसलिए करों कि गिरीव लोगों के कि एक यह उनसे मेरी रिटार्मेंट आगे कर रहे उंगे अब नयहोग लेकर आए में कोएंगे ने मैने लोग लेकर ajuda शैलरी कम देंगे उनको कि मैं आप मेरी salary कितनी मीट कर पाऊगे उसे अब आप रिटायर हुए आपकी salary थी 20 लाख पर मनत तो हम आपको 5 लाख पर मनत दे सकते हैं मैं कर दन बट मैंने का मैं तुम्हें एक बात बता रहा हूँ यह पांच लाख पर मत मतलब एक साल में कितनी होगा साट लाख यह साट लाख मुझे नहीं चाहिए यह इस ट्रस्ट को डोनेट कर देना मेरे को एकर पर नहीं चाहिए मैं आपके हां पर काम करूंगा salary नहीं चाहिए याग दी मैं सेलरी अभी ड्यू तो नहीं थी ना आपने काम ही नहीं किया दो ड्यू इन्यू उसे पहले आपने कह दिया यह सेलरी इस ट्रस्ट को डोनेट कर दो तो नोन टेक्सेबल करेंगे हम टेक्सेबल नहीं कर दूसरा है four going of salary मतलब मैंने काम किया employer ने मुझे बुला अगल मनीं जाएगी अगर आपने अपने सेलरी ड्यू होने के बाद छोड़ी है तो वो सेलरी को छोड़ना नहीं बोलेंगे उसको बोलते हैं application of salary हुआ कि अपने अपनी मर्gिस्या अप्लाई किये ना थी आप अंता अंदम काम किया तो सेलरी आपकी पांच राखी होगी म rivers और फोरॉइंग ओиляरी एंपहलaran के हात में टक्सेइबल हुती है स्रंडर ओव सेलरील्डstag मुलाई का देस्प या sangat तो कर एक्जाम में कोशन बन जाए कि हाँ बई स्रेंडर अफ सेलरी का ट्रीटमेंट क्या करेंगे तो फूली एक्जम्ट कोई टेक्सेविल्टी नहीं है क्योंकि वह ड्यू होने से पहले ही छोड़ दी गई है और फॉर गॉइंग अफ सेलरी का मतलब क्या होता है कि अगर ड याद करो एडमान्स सेलरी भबद तो अ कि सेल्री अगरेंडवांस के अंदर मिल जाए है तो हम क्या करते है वो करते मोटें basketball करते एक यूशल और एडवांस अगेंस अगेंस में फरक होता अगेंस भी होटायों अभि इसेग आया इसने का सर अगले चार मेने की सेलरी एडवांस दे दो यह है डवांस सेलरी इसके हाथ में टेक्सेबल है डियू और सी वीच है और इस अर्लिय है इसने ज़े शादी बेस ने बोला कि सर एक लाक रुपे दे दो मेरे सेलरी में से काटते रहे ना गर्मेंट के रहे इसका ट्रीटमेंण्ट तूम सेलरी की तरह नहीं करोगे इसका तवेंट लोन की तरह ट्रा जो आपने लोन वाला dubbed है बाले लोधि मेंद सेलरी के वह तो अब जा लून की किस जारी है इसका इडवांस इन थोड़ा वो लेंगे तो इसका ट्रीटमेंट तुम करोगे लून की तुम त्रशतों की त triumph करתי ऊपके वांस झाली को एडवांस सब्रहि को ऐडवांस री मानते हैं आंसर डून सांड नहीं मानते हैंique अद्वांस अगेंस सेलरी को हम लोन की तरहां ट्रीट करते हैं उसको अद्वांस सेलरी की तरहां ट्रीट नहीं करते हैं पक्का पक्का लास्ट पाइंट कि लास्ट वाइंट यह बात में को बताना जी आपको मैंने का था कि एक बेनिफिट होते हैं कैश है नोन कैश कैश को नोर्मली हम क्या बोलते हैं और नोन कैश को अब सुनों अब मान लो मेरा पूरी क्लास से कोश्चन है कि एंपलोई की तबियत खराब हो गई मान लोग इशेक की तबियत खराब हो गई अभी इशेक को मैंने बोला मंगल ब्यार में क्लीनिक है जा दिखाया है इंजक्शन ठोग देगा तरको तो चार गोली भी पकड़ा देगा तो इसने का सर खर्चा मैं को खर्चा मेरा मान लो इसके पूरे इलाज पे खर्चा हुआ एक्सांपल दसजार में धिया इसका इलाज कर वाया खर्चा मैं दिया यह दशार पर खर्चा हुआ इसके हाथ में टेक्सिबल नोन नेक्सिबल क्योंकि यादग्द वह स्पैसिफाइड होस्पिटल में नहीं है अच्छाँ अजब तो क्या यह सेलरी में जुड़ेगा तो क्या इस पे इसको टेक्स देना पड़ेगा नहीं देना पड़ेगा अविशेक नहीं हाथ खड़े कर दी कि इस पे जो टेक्स बनेगा वो भी नहीं मैं दे सकता और मान लो इस दस जार पर टेक्स बनता है एक हजार बें कि अधिए जूड़ा तो इस पर एक हजार प्यका बड़न आरा है टेक्स का यह कर रहा है मेरे हाथ खड़े है यह जो आपने परक्यूसित मेरे में जोड़े है न यह परक्यूसित जोड़ दो बट इस पर टैक्स बन रहे है कि मैं पेंडिकर पाऊंगा मैंने का चल तू भी ग परक्यूसित बहूटे वह टेक्सीं अगर investment टेक्स्पे करते हैं सपरक्यूसित तो वह 553 के हात में यह कों है करेंगे मैं साथ और यह जोड़ेंगे यह नहीं एग्ज़ा यह ऑल्रेडी हम एक बात डखुके लेटिक्स लेकलके हमें तो टेक्स मिल गया है तो चाहिए वो किसी ने भी दिया हो तो अगर वह एंप्लोईर ने दिया फाइदा हुआ एंप्लोई को बद वह एंप्लोई की हाथ में एक्जम्ट होगा वसेवा ध्यान देजिए तो बड़ावर से इन चार पैंट को लिखो देन काम ख़तम करो कि अग्या है हंजी कि 45 का नाम क्या है लिखवा देता हूं 45 का नाम है टेक्स पेड ओन परक्विजिट बाइए एंप्लोईर ओन भी हाफ ऑफ एंप्लोई हर्श एमसी के उसमें ग्रूप में डाल दूंगा सेलरी के उसको प्रेक्टिस कर लेना कि लिखो जी पहला पाइंट लिखो सरंदर ओसलरी सरंदर ओसलरी यह लिखो नो टक्सेबल इन हैंस ओस एंप्लोई सेलरी ड्यू होने से पहले ही त्याग देना दूसरा है फोर गॉइंग ओप सेलरी ड्यक्सेबल इन हैंस ओफ एंप्लोई सेलरी ड्यू होने के बाद त्याग देना तीसरा है अध्यू है अध्वांस अगेंस्ट अ सयलरी इस और आध्यू ऐस लोन नॉट एज एडवांस सेलरी यू ओ कि लोन की तरहें है कि ट्रीट्मेंट करेंगे इसका ट्रीट्मेंट करेंगे लोन की तरह एक एक टैक्स पेड ओन परक्यूज excell़ी कमा मिजद मुद़्ूज उन बहाफ अप्लीऔ एक एक्जूम्ट इन हैंट Всॉफ एप्लेड इंपल्ये कि अंडर सेक्ष्षन टैन टैन्ट डबल सी कि अधिकरी बस यह पॉइंट है तो कल की क्लास से में एक निया चप्टर स्टार्ट करेंगे हाउस प्रोपर्टी काच ठीक है एक है हमने कंपलीट कर लिए आर्में स्कैम से कि भीज दूंगा आप उसकी ट्राइब कर लेना बाकि आज आपका टेस्ट भी है चैप्टर वन का तो सारे बच्चे जोएं जरूर करना ताकि आपको जिसने रिवीजन क्लास देखी है यह नहीं देखी क्योंकि आपने पहले चैप्र नंबर दो किया ही हुए ना तो टेस्ट देने में कुछ कम से कम आपको यह पता लगेगा कि आपके टेस्ट में नंबर कितने आ ठीक है ना तो ताकि आपको यह आइडिया लगेगा कि जो रिवीजन क्लास नहीं देख रहे तो उनको लगेगा कि रिवीजन क्लास देखनी चाहिए और अगर बीना देखे नंबर अच्छे आरे हैं तो इस आप सेल्फ स्टेडी भी करो मैं आपको टेलीग्राम पर डाल दूँगा क्योंकि अभी मैं घर जाओंगा में को टेस्ट बनाना है देखते हैं कितना टाइम लगता है अगर तीन बजे पहले बन गया तो मैं तीन बजे ले लूँगा नहीं तो फिर थोड़ी सी लेट होगा बर टेस्ट होगा जरूर यह करेंगे कल की क्लास में कल सुबह सेम टाइम आठ वरे एक नए चैप्टर के साथ हमारा चैप्टर कल साथ होगा इंकम फ्रॉम हाउस प्रोपर्टी का बस यह बद ध्यान तो टेस्ट आपका होगा मैंटी क्विज के ओपर जी आपके एप है आप सर्च कर लो गूगल के ओप मुझे एप एप एच ठीक है चलो रही ओके लिए बाइबाय टादा थेंक्यू सो मच जैहिन थेंक्यू सो मच और मिलते कल सुबह आठ बजे बाइबाय टेक केर है अगसे बाद में दे देना